गुड इवनिंग, कैसे हो दोस्तों? एग्ज़ाम पास में है और आपको मेरी ज़रूरत है और मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ। तो अब स्टार्ट कर रहे हैं हम कि क्या-क्या होने वाला आगे आने वाले एक टॉपिक्स में और आज क्या होने वाला है, ये सबके सब इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है। पहला कि 2018, ठीक है, 2018 नवंबर attempt के बाद से 2019, 2020 एंड 2021, तो इन तीन साल में जितने भी attempt हैं, छः attempt मान के चल रहा हूँ, एक आधा attempt मिस भी हो गया, तो इन तीन साल में पेपर्स, एग्जाम में पेपर्स आए, कुछ नए Questions आए हैं, ठीक है। कुछ नए Questions का मतलब जो प्रैक्टिस मैनुअल में है, आरटीपी में, एमटीपी में नहीं थे, वो नए Questions आए हुए हैं। मैं कब की बात कर रहा हूँ? 2019, 20 और 21, मैं तीन साल की बात कर रहा हूँ। वो नए Questions में डिस्कशन करूँगा। नए क्वेश्चन, सारे Questions नहीं, जो एग्जाम में नए Questions आए, जो देखने से लगा पता नहीं कहाँ से आ गए, वो सारे Questions यहाँ डिस्कशन हो गए, ठीक है सर। कॉन्सेप्ट्स भी डिस्कशन करूँगा अगर कुछ नया कॉन्सेप्ट्स होगा। इस न्यू स्टडी मटेरियल में अगर कुछ नए Questions होंगे तो वो डिस्कशन हो गए। आरटीपी में, एमटीपी में अगर कुछ नए Questions आए होंगे तो वो भी डिस्कशन हो गए एसएफएम में, ठीक है। अब नए क्वेश्चन डिस्कशन हो तो कैसे हो, तो मुझे कुछ बच्चों ने एडवाइस, बहुत अच्छी बात है, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि बच्चे मुझे बोलते हैं कि सर ऐसा नहीं ऐसा करो, तो उन्होंने बहुत अच्छी बात बताई कि सर आप एक साथ मत कीजिए, आप एक पर्टिकुलर चैप्टर उठा लीजिए। सपोज पहला चैप्टर आपका डेरिवेटिव है तो डेरिवेटिव उठाइए और उसमें जितने भी नए Questions आए होंगे इन तीन साल में, चाहे आरटीपी में चाहे एग्जाम में चाहे, तो वे नए क्वेश्चन एक चैप्टर के एक साथ डिस्कस कर, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, पाँच छः ही तो हो गए, बिल्कुल सही। फिर आप फॉरेक्स उठा लीजिए, फॉरेक्स तो हम लोगों को भी ना दिक्कत नहीं होगी कि यार डेरिवेटिव में इतने नए क्वेश्चन इतना कर लिया, मतलब हमारे 2018 के बाद से अगर किसी ने 2018 में भी क्लास ले रखा होगा और उनको ऐसा लग रहा होगा अब क्या करें, तो चिंता वाली बात नहीं, सारे नए Questions में यहाँ डिस्कशन करने वाला हूँ। डिस्कशन तो ऐसे होगा कि पहला हम चैप्टर डेरिवेटिव उठाएँगे और डेरिवेटिव्स में जितने भी नए Questions हैं सब डिस्कशन होंगे। मैं ये भी बता दूँगा कि किस एग्जाम में आए हैं, कौन सी आरटीपी में है, ये क्वेश्चन कहाँ डला हुआ है, ये सब कुछ पहला काम। तो हर चैप्टर कोशिश रहेगी कि डेली, आज तो एक ही टॉपिक अपलोड होगा, लेकिन कल से मैं दो दो टॉपिक अपलोड करूँगा, तो यार ये चार पाँच दिनों में काम खत्म हो जाए। ज़्यादा नहीं है यार, किसी में डेरिवेटिव में आठ क्वेश्चन है, पर बाकी चैप्टर की बात करूँ इंटरेस्ट रेट में तीन ही Questions है जो नए क्वेश्चन है, तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। ठीक है सर, पहला काम तो ये होगा। और जैसे ही ये काम खत्म हो जाएगा, अब आगे सुनोगे और आगे क्या स्ट्रेटजी है, चार पाँच दिनों में निपटाएँगे इसको।
उसके बाद क्या होगा सर, यूट्यूब में होने वाला है सारा की सारा यूट्यूब में। जिन्होंने मेरी क्लास ले रखा है, पुरानी क्लास होगी वो भी, जिन्होंने पुरानी क्लास ले रखा ओल्ड एक आध साल पहले, वो प्लीज़ ये क्ला ये जो लेक्चर्स कंटिन्यू डलेंगे ना, प्लीज़ देख लीजिएगा। दूसरा काम इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद रिवीजन लेक्चर्स, क्योंकि लास्ट टाइम मैंने रिवीजन लेक्चर्स डाला था, अपलोड किया था, तो बच्चों को बहुत फ़ायदा मिला और उन्होंने मुझे मैसेज भी किया कि सर आपके रिवीजन लेक्चर से बहुत हेल्प हुई। हालांकि वो मैंने उतनी शिद्दत से नहीं डाला था, लेकिन अब मैं आपसे बोल रहा हूँ, अब मज़ा आएगा रिवीजन में, तो मैं हर एक टॉपिक का रिवीजन लेक्चर अपलोड करूँगा, हर एक टॉपिक का रिवीजन लेक्चर फिर से। और इस बार रिवीजन कुछ अलग ढंग से होगा, लेकिन अच्छा लगेगा। और उन रिवीजन लेक्चर्स के साथ में, जैसे डेरिवेटिव का एक रिवीजन लेक्चर होगा तो उसके साथ टेस्ट पेपर भी रहेगा, और वो टेस्ट देखकर आप मुझे सबमिट करोगे, हंड्रेड फ्री ऑफ, कोई पैसा नहीं, फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, ठीक, सभी के लिए। ठीक है सर, वो बातें हम बाद में करेंगे, पहले ये ख़त्म करेंगे, ज़्यादा अच्छा। आ, इसमें जो क्वेश्चंस है, नए क्वेश्चंस, इसका पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में मैं अपलोड कर रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में अपलोड है। तो जब भी ये लेक्चर्स देखोगे तो पहला काम है कि आप पीडीएफ पीडीएफ अपलोड करोगे, उसका प्रिंट आउट ले लोगे। सात आठ क्वेश्चन है विथ सॉल्यूशंस है, तो दिक्कत होगी नहीं आपको। फिर से मैं यहाँ लिख कर आपको नहीं समझाऊंगा, जो आईसीएआई का प्रेजेंटेशन है वो आपको दिखाऊंगा। हालांकि समझाऊंगा जरूर, मैं क्वेश्चन समझाऊंगा पर बनाऊंगा नहीं, प्रेजेंटेशन मेरा नहीं रहेगा, प्रेजेंटेशन आईसीएआई का रहेगा जो उन्होंने सजेस्टेड में किया। ठीक है जी। तो साहब ऐसा है, भगवान का नाम लेते हैं और स्टार्ट करते हैं। पहला टॉपिक हम डेरिवेटिव उठा रहे हैं और डेरिवेटिव में टोटल मिलाकर आठ क्वेश्चंस मुझे ऐसे दिखे कि जो आपको, हालांकि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हो के जो मेरे बिना भी आप आसानी से कर लेते, या एग्जाम में भी आया, नए क्वेश्चन थे एग्जाम में पर कॉन्सेप्ट अच्छा तो वो क्वेश्चन आप आराम से बना लेते हैं। पर मेरी ड्यूटी है कि वो नए क्वेश्चंस जो कहीं नहीं है, जो M T P R T P में कहीं नहीं आए हैं, वो क्वेश्चन मैं आपको डिस्कस कर लूँ। बात कब की है? 2018 के बाद के नए क्वेश्चन हैं। ठीक है सर, तो ये पहला क्वेश्चन उठा रहे हैं हम, question number one. PDF please आप अपलोड कर लोगे, क्वेश्चन नंबर वन की मैं बात कर रहा हूँ। ठीक है जी, ठीक है सर। तो क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने है, पता नहीं आपको दिखेगा कि नहीं दिखेगा, पर प्लीज़, ये हालांकि एग्जाम में भी क्वेश्चन आया है, पर अभी मैं देखूं आपको रेफरेंस देखना है तो आरटीपी में डला हुआ है। आरटीपी कब की? नवंबर 2020 की ओल्ड सिलेबस की आरटीपी है, ओल्ड सिलेबस की आरटीपी। ठीक है, और ओल्ड और न्यू तो कुछ होता ही नहीं, तो न्यू सिलेबस में भी यही आरटीपी डली हुई है। ठीक है जी, पढ़े पहले, मैं फिर से अनाउंसमेंट कर दूं कि सर ये ओल्ड सिलेबस के लिए है, नए क्वेश्चंस के न्यू सिलेबस के लिए, दोनों के लिए भाई। मेरा बस ये कहना है कि आप ये ना समझे कि ओल्ड सिलेबस में डेरिवेटिव का क्वेश्चन आया था एग्जाम में तो वो तो ओल्ड वालों के लिए, हमारे लिए थोड़ी ना भाई, आपको भी आ सकता है। इसी अटेम्प्ट की बात करता हूँ जो अभी लास्ट में गए हैं ओल्ड सिलेबस में बड़े सारे नए क्वेश्चंस थे, वो मैं आपको करवाऊंगा, डेरिवेटिव का करवाऊंगा, आपको मैं पोर्टफोलियो का क्वेश्चन करवाऊंगा, अगर नया है तो मैं करवाऊंगा, भले ही चाहे वो ओल्ड सिलेबस में क्यों ना आया हूँ। क्योंकि मेरा जो एक्सपीरियंस है कि यार क्वेश्चन रिपीट होते हैं और लेटेस्ट वाले ज़्यादा रिपीट होते हैं, जो नए क्वेश्चन आए तो करने में क्या बुराई है। ठीक है सर, स्टार्ट करें। यस सर, ये पहला क्वेश्चन हम स्टार्ट कर रहे हैं। आ, ये क्वेश्चन कहाँ से है सर? तो ये क्वेश्चन आपका फ्यूचर से है, जिसमें आप थियोरेटिकल फ्यूचर प्राइस निकालते थे, थियोरेटिकल फ्यूचर प्राइस एफ। देखो यार, सारा कॉन्सेप्ट तो डिस्कशन करना थोड़ा सा मुश्किल जाएगा। It means मैं ये कहूँगा कि जिन्होंने कभी क्लास ही नहीं किया और वो ये देख रहा है तो उनके होश उड़ जाएंगे कि क्या हो रहा है। तो प्लीज़ जिनको कॉन्सेप्ट पता है उनसे ये क्वेश्चंस बनेंगे, नहीं तो फिर थोड़ा सा दिक्कत होगा आपको। मैं कोशिश रहेगी बनाने की। देखा mister S G sold, mister S G sold, ठीक है, सोल्ड का मतलब short position, five five four month Nifty future on first Feb two thousand twenty for rupees nine lakh. Sir है क्या एक्चुअल में? ये लो, आज की डेट क्या है सर? आज की डेट है फर्स्ट फेब 2020। यहाँ मिस्टर एस जी ने शॉर्ट पोजीशन ले रखा है। शॉर्ट पोजीशन मतलब डाउन साइड बैटिंग। सोल्ड लिखा है, सोल्ड कितने कॉन्ट्रैक्ट से साहब? सर फाइव है, पांच कॉन्ट्रैक्ट। और कितने रुपए में? सर नौ लाख रुपए खर्च कर चुके हैं, नौ लाख रुपए खर्च किए। कोई दिक्कत है? नहीं सर, ठीक है। और कब के लिए? फर्स्ट है फोर मंथ, फोर मंथ मतलब यहां चार महीने बाद यहां कहीं आएगा, फोर मंथ्स, ठीक है, फोर मंथ्स। लिखा at the time of closing of trading, बोले जब आप ट्रेडिंग क्लोज कर रहे थे, मतलब यहां की बात हो रही होगी, ठीक है सर, यहां की बात हो रही। At the time of closing of trading on last Thursday of May 2020। बात समझ में आ रही है? फर्स्ट है, फर्स्ट फेब है, तो यहाँ बात कब हो रही है? मई।
और बोले ट्रेडिंग कब क्लोज किया जाता है? बोले थर्सडे को क्लोज होता है, सिंपल सी बात ये हमको पता है। और ये मई 2020 मतलब चार महीने बाद जब आप ट्रेडिंग क्लोज कर रहे हो, दिस इज मैच्योरिटी डेट या एक्सपायरी डेट। बोले जो इंडेक्स है वो 2100 हो गया। वाह, यहाँ इंडेक्स कितना हो गया? इंडेक्स हो गया 2100, ठीक। आपका पोजीशन कौन सा है? शॉर्ट। तो यहाँ कितने में खरीदा था, अगर ये पता लग जाए कितने में शॉर्ट किया था, यहाँ प्राइस क्या था, फ्यूचर प्राइस, यहाँ फ्यूचर प्राइस चाहिए था, कब का? मई का। अगर ये पता लग जाए कि हमने कितने में बैटिंग किया शॉर्ट पोजीशन, तो आराम से प्रॉफिट लॉस निकाल सकते हैं अगर माँगता तो। पर मांगा क्या जरा देखते हैं। लिखा द कॉन्ट्रैक्ट मल्टीप्लायर 75, ठीक है 75, एक कॉन्ट्रैक्ट में 75 यूनिट्स, ठीक है। Based on the above information, calculate the price of one future contract on 1st Feb 2000. Price of one future contract, मेरी बात समझना आराम से। प्राइस ऑफ फ्यूचर नहीं बोला, price of one future contract बोला। टोटल साहब आपने लगाया कितना रुपए सर? 9 लाख। और टोटल कॉन्ट्रैक्ट कितने हैं सर? 5। तो एक कॉन्ट्रैक्ट की कीमत निकाल सकते हैं कि सर बिल्कुल आराम से। कैसे निकालोगे? बिल्कुल आसान है सर, 9 लाख डिवाइडेड बाय 5 कर देंगे तो एक कॉन्ट्रैक्ट की कीमत आ जाएगी। वही तो पूछा है, price of one future contract बोला है, ठीक है, ठीक है सर। तो 9 lakh divided by 5 rupees one lakh eighty thousand. Sir formula क्या लगेगा? फॉर्मूला कुछ भी लगा लो भाई, फॉर्मूले पे अभी मैं नहीं जा रहा हूँ, प्रेजेंटेशन है आईसीएआई का आपके सामने, मैं बस मेरा काम है समझाने का। तो साहब एक कॉन्ट्रैक्ट की कीमत कितनी है? 1,80,000। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? नहीं। फर्स्ट पॉइंट में तो कोई प्रॉब्लम होनी नहीं थी। पॉइंट नंबर 2 अच्छा है, इट मीन्स नया क्या है इसमें? तो नया सिर्फ पॉइंट नंबर 3 है जो समझाना है। नया भी क्या था, कॉन्सेप्ट पढ़ा हुआ है, बस यहाँ पूछ लिया था। पॉइंट नंबर 2 पे आ रहा हूँ। लिखा approximate Nifty Sensex on first Feb 2020। Approximate Nifty Sensex on first Feb 2020। यहाँ का निफ्टी सेंसेक्स क्या है? मतलब सर उसको क्या बोलते हैं, इसको हम स्पॉट बोलते हैं एक्चुअली, स्पॉट जिसको हम एस बोला करते हैं। स्पॉट प्राइस पूछ रहा है साहब, spot price. Sir future price निकाल सकते कि निकाल सकते, मैं अभी उसकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं स्पॉट प्राइस पूछ रहा कि बताओ स्पॉट प्राइस क्या होगा, ठीक है। If the price of future contract on the same date was theoretically correct, this is important.
याद है आप लोग एफ निकालते थे थियोरेटिकल फ्यूचर प्राइस? हाँ सर, हम यहाँ कहते थे, यहाँ खड़े हो जाते थे फर्स्ट फेब को, और हम ये कहते थे कि मई एंड में क्या हो सकता है फ्यूचर प्राइस, और उसको निकालने का फॉर्मूला हुआ करता था। और फॉर्मूला क्या था याद करो सर, फॉर्मूला हुआ करता था F is equal to S, अगर कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग है तो वेल एंड गुड, और नहीं है तो इनटू यहाँ क्या करते थे one plus R minus D, और इसको टाइम से मल्टीप्लाई करके ऐसे। अब ये ब्रैकेट के बाहर टी लगना चाहिए, ब्रैकेट के अंदर टी लग, इस मैथमेटिकल पर मत जाओ, सीधी सी बात है, मैं कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि यार इसमें से हम डिविडेंड माइनस कर देते थे, ठीक है, अगर डिविडेंड यील्ड होता था तो, तो ये जो प्राइस निकलता था, ये प्राइस कौन सा निकलता था सर? ये प्राइस निकलता था theoretical future price, yes theoretical future price. और फिर हम डिसाइड करते थे कि हमें फ्यूचर बाई करना चाहिए कि सेल कर देना चाहिए, ओवर प्राइस है फ्यूचर की अंडर प्राइस है, यही तो होता था। काश आपको याद होता है, मजा जाएगा। पर वो क्या बोल रहा है इस क्वेश्चन में, ये बोला गया है कि भाई जब फर्स्ट फेब को आप स्पॉट प्राइस निकालिए, भाई स्पॉट प्राइस निकाल ले, it means future price दिया होगा, बोले हाँ, तो हमने कहा क्या है, और यहाँ जो फ्यूचर प्राइस है वो थियोरेटिकल होना चाहिए, एक्चुअल नहीं, एक्चुअल तो कुछ अलग ही होता था। ये जो है दिया है इससे हम निकाल सकते हैं एक्चुअल। सर ये है क्या? बेटे नहीं, ये तो वहाँ जाकर हो गया है। मेरी बात समझा, आज आप कौन सी डेट में खड़े हैं? आप खड़े हो फर्स्ट फेब में, फर्स्ट फेब में। ये इक्कीस सौ ट्वेंटी वन हंड्रेड क्या है? वो बोल रहा है कि नहीं नहीं आप वहाँ पहुँच गए मई एंड में और उस समय ट्वेंटी वन हंड्रेड हो गए, ठीक है। तो आपने यहाँ कितने में बैटिंग किया होगा? क्या यहाँ का फ्यूचर प्राइस निकल सकता? हाँ निकल सकता, पर वो जो फ्यूचर प्राइस निकलेगा वो थियोरेटिकल नहीं होगा, वो एक्चुअल होगा। मेरी बात समझा? अगर मैं कहता हूँ टोटल एक लाख अस्सी हजार एक कॉन्ट्रैक्ट, और एक कॉन्ट्रैक्ट में कितने निफ्टी कितने आए सेवेंटी फाइव, तो क्या एक का प्राइस निकल सकता है? यस। इसको डिवाइड किससे कर दूं मैं? सेवेंटी फाइव, तो एक का प्राइस तो निकल सकता है sir twenty four hundred rupees, twenty four hundred, this is future price. और ये फ्यूचर प्राइस कहाँ का है सर? वो हम आज यहाँ खड़े और हमने अप डाउन साइड बैटिंग किया, शॉर्ट किया है, this is actual future price. और इक्कीस सौ हो गया तो नो डाउट कि हमको फायदा होने वाला। सवाल ये है वो पूछ क्या रहा है? वो पूछ रहा है sir spot price. Spot price निकालने के लिए हमको फ्यूचर प्राइस चाहिए, पर एक्चुअल वाला नहीं, हमें थियोरेटिकल चाहिए। और देखो यहाँ क्या लिखा है, शब्दों को ध्यान से देखो। If the price of future contract on the same date was theoretically correct, ये शब्द लिखा है। इसका मतलब, इसका मतलब वो कहना चाहता है साहब कि ये जो फ्यूचर प्राइस है नो डाउट ये एक्चुअल है, पर ये करेक्ट है। अगर आप थियोरेटिकल भी निकालते तो यही निकलता।
दूसरे शब्दों में वो कहना चाहता था कि future price, theoretical future price is equal to actual future price. बात समझ में? It means sir, it means कुछ नहीं है, हमें एफ की जगह कितना रखना पड़ेगा, 2400 रखना पड़ेगा और आंसर आ जाएगा। अगर मैं सीधी बात करूं तो, अगर सीधी सीधी बात किया जाए तो F 2400, spot price 2100 into, अब हमें दो चीज़ चाहिए, एक तो आर रिस्क फ्री इंटरेस्ट और एक है डिविडेंड यील्ड। ये दोनों माइनस कर दीजिए। क्यों करते हैं प्लीज़ आप मुझे फॉर्मूले पे मत ले जाए। नाइन माइनस सिक्स तो कितना हो जाएगा, three percent, three percent, nine minus six तो थ्री परसेंट हो गया। अब सवाल ये है सर, क्या ये इंडेक्स है? हाँ। और कितने महीने का? सर हमें चाहिए चार महीने का, इंटू फोर बाई ट्वेल्व कर लेंगे, चार महीने के लिए फोर बाई ट्वेल्व कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। क्या ये आर माइनस डी, वो तो आपको आता फॉर्मूला। जनरली मैं बच्चों को समझाया करता था कि देखो साहब, सर जी ऐसा है कि कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग यूज करना चाहिए। अगर निफ्टी या सेंसेक्स है, अगर स्टॉक इंडेक्स है तो कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग यूज करना चाहिए। मैं, मैं खुद अपने लेक्चर में बच्चों को ये बात बोला हूँ, ध्यान दोगे अब, चाहे क्वेश्चन कुछ भी कहें, आपको कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग यूज करना चाहिए अगर सेंसेक्स है या निफ्टी है। लेकिन सुनो सुनो बच्चों ध्यान से, अगर बोलेगा कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग तो यूज करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। मेरे स्टेटमेंट अपनी चेंज कर रहा हूं क्योंकि आईसीएआई ने जो लेटेस्ट क्वेश्चन कर रखा है उन्होंने कहा कि अगर दिया रहेगा कि यूज कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग या फिर फैक्टर्स दे देगा तो हम कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग यूज करेंगे, और अगर नहीं दिया है तो नहीं करेंगे। सिंपल, एक्सेप्ट बीएसएम। जब आप बीएसएम करोगे तो वहां आपको बोले या ना बोले आपको कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग यूज करना ही पड़ेगा। यहां मैं यूज नहीं कर रहा हूं, भले सेंसेक्स या निफ्टी दिया मुझे मतलब नहीं है, ठीक। अच्छा मतलब सर जब दिया रहेगा तभी करेंगे, यस, ठीक है। तो थ्री परसेंट है चार महीने का, three into four by twelve divided by hundred plus one, one point zero one, तो ट्वेंटी वन हंड्रेड। अच्छा स्पॉट निकालना है ना, मैं ये कैसे ले सकता हूँ, sorry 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 sorry, this is spot price. तो twenty four hundred divided by one point zero one, तो सर ये आ गया rupees two three seven, approx बोला तो टू थ्री सेवन सिक्स ले सकते हैं, यस टू थ्री सेवन सिक्स। ये ट्वेंटी वन हंड्रेड गलती से लिख लिया था भाई, ट्वेंटी वन हंड्रेड तो यहाँ का प्राइस है, हम तो यहाँ खड़े हैं, यहाँ के लिए थ्योरेटिकल निकाल रहे हैं, ठीक है।
तो फिर से देख लूँ, three into four by twelve divided by hundred plus one, two three seven six, two three seven six, this is spot price. और वही उसने यहाँ पूछा था कि बताओ स्पॉट प्राइस क्या है, पर फिर भी मैं एक बार चेक कर लूँ आंसर से। पहला तो one lakh eighty thousand, presentation ये आई सी ए आई का आपके पास दिख रहा है, और दूसरा आपका टू थ्री सेवन सिक्स, ये राउंड ऑफ कर दिया, टू थ्री सेवन सिक्स ले लिया। तो पॉइंट नंबर टू और पॉइंट नंबर वन में कोई समस्या नहीं है, ठीक है। हाँ बोलो, हाँ ठीक। Point number three, the maximum contango a backwardation, backwardation contango. सुनो बच्चों ध्यान से, दो बातें होती हैं, एक होता है स्पॉट प्राइस और एक होता है फ्यूचर प्राइस। मेरा सिंपल सा क्वेश्चन, जनरली स्पॉट प्राइस ज़्यादा होता है कि फ्यूचर प्राइस ज़्यादा होता है? जनरली की मैं बात कर रहा हूँ सर। स्पॉट मतलब आज का, फ्यूचर मतलब चार महीने बाद का, अभी यहाँ चार महीने बाद का। तो सर स्पॉट मतलब हम आज खरीदेंगे तो हमारा इंटरेस्ट का लॉस होता है, मैंने ये समझाया था। तो सर वो इंटरेस्ट ऐड करते हैं तो फ्यूचर का प्राइस आ जाता है। हाँ, बस अगर कोई डिविडेंड होगा तो वो माइनस करेंगे। सोच के बताओ, कॉमन सेंस लगा के फ्यूचर का प्राइस ज़्यादा होगा कि स्पॉट प्राइस? सर फ्यूचर का ही तो ज़्यादा होगा। हाँ भाई हाँ, हमेशा फ्यूचर प्राइस ज़्यादा होता है, हमेशा फ्यूचर प्राइस, हमेशा नहीं जनरली। पर कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि जो डिविडेंड यील्ड है वो और भी ज़्यादा हो, तब हो सकता है कि फ्यूचर प्राइस कम हो जाए। स्पॉट प्राइस क्या होता है सर? स्पॉट प्राइस, मैं यहाँ खड़ा हूँ, आज मुझे स्पॉट प्राइस कितना दिख रहा है सर? स्पॉट प्राइस आज है, ये है sir two three seven six, this is spot price, ये दिख रहा है टू थ्री है। और फ्यूचर प्राइस क्या है? ये है बेटे फ्यूचर प्राइस, ये ट्वेंटी फोर हंड्रेड आज की बात। सर ये इक्कीस सौ है ना फ्यूचर प्राइस बेटे, ये तो वो मैं, मैं एंड में जाऊंगा तो पता लगेगा ना। मैं आज यहाँ खड़ा हूँ, आज मुझे डिसाइड करना है कि स्पॉट प्राइस ज़्यादा कि फ्यूचर प्राइस, और सर फ्यूचर प्राइस ज़्यादा होगा, पर यह हमेशा नहीं, एक आध बार ऐसा हो सकता है कि फ्यूचर प्राइस कम हो जाए। यहाँ तक ठीक है, ठीक है। तो अगर it means sir future price और स्पॉट प्राइस और फ्यूचर प्राइस ज़्यादा होता है, यस एग्री, फ्यूचर प्राइस ज़्यादा होता है। अगर फ्यूचर प्राइस ज़्यादा है तो बिल्कुल सही बात है, इसको हिंदी में बोला जाता है सीधा बदला, सीधा बदला हिंदी में। अच्छा सर, it means इसको क्या बोला जाता है? सीधा बदला।
सीधा बदला। अच्छा सर, लेकिन किस्मत से स्पॉट प्राइस से ज़्यादा निकल गया, स्पॉट प्राइस ज़्यादा निकल गया किससे, फ्यूचर से, तो फिर इसको सीधा बदला नहीं बोलेंगे। जनरली ऐसा नहीं होता, पर एकाध केस में ऐसा हो सकता है। पर इसको क्या बोला जाता है, उल्टा बदला। सीधा बदला, उल्टा बदला। सीधा बदला को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं सर, इसको बोलते हैं कॉन्टेंगो। अच्छा सर, कॉन्टेंगो। और उल्टा बदला को क्या बोलते होगे, बैकवर्डेशन। कॉन्टेंगो, बैकवर्डेशन। कॉन्टेंगो मतलब सीधा बदला, इस फ्यूचर प्राइस ज़्यादा है, होना ही चाहिए, पर कभी-कभी उल्टा हो गया तो उसको क्या बोलते हैं, उल्टा बदला। अच्छा सर, और इन दोनों के बीच का जो अंतर है उसको बोला जाता है बेसिस। अच्छा सर, कहाँ लिखोगे, it means basis, basis, basis का formula S minus F. Basis, इन दोनों का जो डिफरेंस होता है उसको बोलते हैं बेसिस। अच्छा, अब सवाल ये है, सवाल ये है कि बेसिस नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, ठीक है। बेसिस नेगेटिव कब होगा और पॉजिटिव कब होगा, क्या ये आप बता सकते हो? बेसिस नेगेटिव, सर स्पॉट प्राइस ज़्यादा है, जो कि नहीं होना चाहिए, अगर स्पॉट प्राइस ज़्यादा है तो बेसिस पॉजिटिव आएगा, स्पॉट प्राइस ज़्यादा है तो बेसिस पॉजिटिव आएगा, और बेसिस पॉजिटिव है तो ऐसा मार्केट को बोल के बताओ, कॉन्टेंगो बोलोगे कि बैकवर्डेशन बोलोगे? अगर स्पॉट प्राइस ज़्यादा है तो बेसिस पॉजिटिव आएगा, पर ये बैकवर्डेशन कहलाएगा, कॉन्टेंगो नहीं कहलाएगा। बात कास कास आप समझ लो, ये ज़्यादा नहीं होना चाहिए जबकि ये ज़्यादा है। अगर ये ज़्यादा है तो क्या आएगा, पॉजिटिव। बेसिस क्या हो गया, पॉजिटिव, और पॉजिटिव है तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब सर स्पॉट प्राइस ज़्यादा है जो कि गलत है, तो इसको क्या बोलेंगे, बैकवर्डेशन, उल्टा बदला। आगे कुछ और समझाने की ज़रूरत है क्या सर? नहीं है, बात खत्म, ठीक। और अगर ये फ्यूचर प्राइस ज़्यादा, बेसिस नेगेटिव है तो होना ही चाहिए बेसिस नेगेटिव, फ्यूचर प्राइस ज़्यादा ही तो होना चाहिए यार इंटरेस्ट ऐड करके, तो हाँ अगर बेसिस नेगेटिव है तो दिस इज कॉन्टेंगो। अब सोचो यहाँ स्पॉट प्राइस कितना है 2376 और फ्यूचर प्राइस 2400, तो बोलो बेसिस क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। नेगेटिव को क्या बोलेंगे, कॉन्टेंगो, और मैक्सिमम कॉन्टेंगो मतलब उन दोनों के बीच का डिफरेंस निकाल लो, खत्म। अच्छा सर ये बात है क्या, चलो देखते हैं क्या किया।
पॉइंट नंबर थ्री में लिखा है to determine whether the market is in contango और backwardation first we shall compute basis as follows. Basis निकाला, spot minus future. If basis is negative, basis is negative का मतलब क्या है? स्पॉट कम फ्यूचर ज़्यादा होना ही चाहिए। Market said to be contango and when it is positive market is said to be backwardation. Since current spot price is 2400 and Nifty index 2376, the basis is negative. यहाँ कहीं गड़बड़ है, करंट स्पॉट प्राइस ये नहीं है, ये है 2376। The basis is negative, hence there is contango market and maximum contango ये निकाल लिया उन्होंने, ठीक, 24 रुपीस। ठीक है जी, ठीक है सर, बात समझ में आ गई। अब बोल रहा पे ऑफ निकालिए, पे ऑफ, ठीक है निकालेंगे। पे ऑफ निकालने के लिए भाई आपने चौबीस सौ रुपये में शॉर्ट पोजीशन ले लिया और हो गया 2100। तो भाई सीधी सीधी बात है, 2400 माइनस 2100, एक पर 300 का प्रॉफिट। तो टोटल एक कॉन्ट्रैक्ट में है 75 और टोटल नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है 5। आंसर आ जाएगा सीधा 2400 माइनस 2100 इंटू 75 इंटू 5, आंसर आ गया 1,12,500। ये तो सिंपल था, इसमें आपको दिक्कत नहीं थी। तो अगर मैं कहूँ कि इस क्वेश्चन में खास बात क्या था, खास बात कुछ नहीं है, कॉन्टेंगो और बैकवर्डेशन पर जनरली ये थ्योरी में लिखवाया जाता है, ऐसा तो है ही नहीं कि आपको लिखवाया नहीं होगा। इस क्वेश्चन में कुछ नया नहीं है कॉन्सेप्ट वाइज, पर क्वेश्चन के हिसाब से 2000, अ, प्रैक्टिस मैनुअल वगैरह में ये क्वेश्चन डला नहीं था, तो ये क्वेश्चन एग्जाम में आया भी है, आरटीपी में तो अभी डला, एग्जाम में भी आया हुआ, तो ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट था। ठीक है, रिवीजन करके जाओगे सर, ठीक है जी। अब क्या करें, अब करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2। ये भी अच्छा क्वेश्चन है, सीरियसली बोल रहा हूँ। और कब आया है सर? ये भी आरटीपी में डला लेकिन ये एग्जाम में आया हुआ है। ठीक है, देखें क्या है। Yes, RTP old syllabus, old syllabus ये आरटीपी में क्या एग्जाम में भी आया हुआ है। ठीक है, तो इसको अच्छे से करना है। आ, सुनना ध्यान से समझना, ऐसा नहीं है कि हवा में क्वेश्चन बनाओगे और बन जाएगा। देखो, rice trader has plan, planning चल रही है कि हम सेल करेंगे बाईस हजार K G of rice after 3 month from now.
हमारा क्या उद्देश्य है? हमारा उद्देश्य है सेल करना। सेल आज करना है कि तीन महीने बाद? तीन महीने बाद क्या सेल करना है? बाईस हजार के जी राइस तीन महीने बाद। क्या लग रहा है हमें, प्राइस बढ़ने वाला है तीन महीने बाद कि कम होने वाला? सोचो ना बेटे, सोचो, तीन महीने बाद क्यों सेल कर रहे हैं? आज ही सेल कर दो। हमारा पोजीशन क्या है? This is important sir, short की लॉन्ग? बहुत सारे बच्चों ने इस क्वेश्चन में गलतियां किया था, एग्जाम में क्वेश्चन आया था, सेल लिखा है और सेल का मतलब उन्होंने सोचा शॉर्ट पोजीशन है। नहीं, सेल आज थोड़ी नहीं कर रहा है, सेल करने वाला है फ्यूचर में। तो क्यों फ्यूचर में सेल करने वाले हो? क्या उम्मीद है आपको कि फ्यूचर में क्या होने वाला है? बेचोगे तो महंगे में, आपको ये उम्मीद है कि फ्यूचर में बढ़ने वाला है। This is आप, आप अभी कौन सा पोजीशन है? लॉन्ग पोजीशन। आप भगवान से क्या प्रार्थना करोगे कि भगवान प्राइस कम कर दो, भगवान प्राइस बढ़ा दो। अगर आप ऐसी प्रार्थना कर रहे हो तो ये लॉन्ग पोजीशन है। बात बिल्कुल सिंपल सी है, सेल या बाय तो बाद में, सबसे पहले कि आपको क्या लग रहा है कि क्या होना चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि बढ़ना चाहिए तो लॉन्ग पोजीशन, अगर आपको ऐसा लग रहा है कम होना चाहिए तो शॉर्ट पोजीशन। मैं क्यों फोकस कर रहा हूं इस बात पे? क्योंकि बच्चों ने यहां गलतियां करी हैं और बच्चों ने एग्जाम में ये लिख दिया कि ये शॉर्ट पोजीशन पूछा है नीचे, हालांकि मैंने नीचे पढ़ा नहीं, पर नीचे पूछा कि बताओ कौन सा पोजीशन है। साहब शॉर्ट पोजीशन है, लॉन्ग पोजीशन है। ठीक है sir. The spot price of rice, अब भी क्या प्राइस है? बोले साठ रुपया पर केजी है और three month future is same trading as fifty nine पर केजी। बात समझना बेटे, बात समझना, बात समझना। हम कहाँ खड़े हैं? हम यहाँ खड़े हैं। यहाँ का स्पॉट प्राइस के स्पॉट रुपीज सिक्सटी और यहाँ से हम बैटिंग कर रहे हैं फ्यूचर के लिए, तो जो फ्यूचर प्राइस चल रहा है आज कितना चल रहा है? Fifty nine. सर ये क्या है? ये स्पॉट प्राइस और फ्यूचर प्राइस क्या है? स्पॉट प्राइस का मतलब है कि आज बेचोगे ना तो साठ रुपये का बिक जाएगा। फ्यूचर प्राइस का मतलब है कि आज कॉन्ट्रैक्ट करेंगे कि हम फ्यूचर में तीन महीने बाद बेचेंगे, तीन महीने बाद तो कितने का बिकेगा? फिफ्टी नाइन का बिकेगा। ठीक है। Size of contract is one thousand K G, ठीक है। The price is expected to fall as low, और इन्हें ऐसा लग रहा है कि प्राइस जो है वो फिफ्टी सिक्स रुपीज़ हो सकता है। किस बात का डर? आज आपके पास राइस है, आपको तीन महीने बाद बेचना, या आपके पास राइस है भी नहीं है पर तीन महीने बाद बेचना है सपोज, तो आपको डर तो एक ही बात का रहेगा, किस बात का? कहीं रेट कम ना हो जाए। और रेट आपको ऐसा लग रहा है कि कितना हो जाएगा, फिफ्टी सिक्स हो गया तो हम बर्बाद हो जाएंगे, हमें तो लॉस हो जाएगा, जबकि आज राइस होता तो हमारा साठ के हिसाब से बिक जाता। क्या करें?
पहला है कि बेचो आज, जो कि बेचना नहीं, तीन महीने बाद ही बेच पाएँगे। दूसरा है कि किस बात का डर है, कहीं रेट कम ना हो जाए। रेट कम ना हो जाए तो जिस बात का डर उसी में बैठे, उसी में शर्त लगा लो। बढ़ेगा तो बहुत अच्छी बात है, कम होगा उसी का तो डर है ना, तो चलो ना उसी में बैटिंग कर लेते हैं। और हम down side down side batting करेंगे, मतलब हम शॉर्ट पोजीशन ले लेंगे। अभी हमारा लॉन्ग पोजीशन है पर रिस्क है कि कहीं गिर ना जाए। अगर उस बात का डर है तो चलो ना उसी में शर्त लगा लेते हैं। अगर गिर भी गया तो अपना जो राइस है उसको तो हम बेचेंगे कम दामों में, लेकिन उधर से गिरने की वजह से, प्राइस गिरने की वजह से मुझे फ़ायदा हो जाएगा और मैं उतना पैसा सामने वाले से रिकवर करूँगा। It mean सीधी सी बात है, मैं शर्त लगाने वाला हूँ कि रेट गिरने वाला है, शर्त लगा, गिर गया मान लो रेट, तो हम कम में तो बेचेंगे दुख के साथ, लेकिन गिरने की वजह से मुझे फ़ायदा हो जाएगा। और सर रेट बढ़ गया तो, रेट बढ़ गया तो ओहो, खुशी का ठिकाना नहीं। पूछो क्यों? क्योंकि यार मेरा जो राइस है वो तो महँगे में बिकेगा। हाँ, लेकिन वो जो महँगे में बिकेगा ना, उतना पैसा मुझे कंपनसेट करना पड़ेगा, क्योंकि मैंने तो इधर शर्त लगाया था कि गिरेगा। खैर ये कॉन्सेप्ट मैं क्यों डिस्कस कर रहा हूँ, कॉन्सेप्ट तो आपको आते हैं। पहला क्या बोल रहा है? पहला, to interpret the position of trader in cash market. अब भी कौन सा पोजीशन है कैश मार्केट में? सर कैश मार्केट में तो लॉन्ग पोजीशन है आपका। हाँ, इसको हैश करने के लिए आप फ्यूचर मार्केट में कौन सा पोजीशन लोगे? शॉर्ट पोजीशन लोगे। To advise the trader, the trader should take future market to mitigate its risk of reduce profit. भाई कौन सा पोजीशन लोगे? शॉर्ट पोजीशन लोगे फ्यूचर मार्केट में। क्या ये मुझे समझाने की ज़रूरत है? नहीं सर, कॉन्सेप्ट वाइज तो कुछ समझाने की ज़रूरत नहीं। हाँ, क्वेश्चन के हिसाब से मैं ये बोल सकता हूँ कि ये हो सकता है आप लोगों के लिए नया क्वेश्चन। बोल रहा है to demonstrate effective realised price for its sales if he decide to market use of future market after three month, spot price 57 per kg and future contract for closing the 58 per kg। सुनो कहानी, स्टोरी में थोड़ा सा ट्विस्ट है, क्या कहे क्या रहा जरा समझना ध्यान से। सर जी इनका ये कहना है कि चलो यार हमने इस पे बैटिंग तो कर ही नहीं सकते, ये तो कैश मार्केट में, हम तो फ्यूचर प्राइस, हम स्टॉक एक्सचेंज, ये कैश मार्केट, यह स्टॉक एक्सचेंज का, हमने इस पे बैटिंग किया और हमने शॉर्ट पोजीशन ले लिया। हमने बैटिंग किया कि यार प्राइस कम हो जाएगा, हो गई बात ठीक। कितना केजी है? 22,000 केजी। अब जब आप इस डेट में पहुँचे तो इस डेट में कैश मार्केट में जो प्राइस था वो 57 हो गया। ओहो, इतना दुख, 57 हो गया, हमें बाईस हजार के जी 57 के हिसाब से बेचना पड़ेगा।
हमें बाईस कैश मार्केट में 57 के हिसाब से बेचना पड़ेगा, ये दुख। लेकिन साहब जो आप बैटिंग कर रहे थे 59 से कम होगा और स्टॉक एक्सचेंज में रेट हो गया 58, तो हमें फ़ायदा हो गया। कम होने से फ़ायदा तो होता ही है, और हमें कितने का फ़ायदा हो गया, बाईस हज़ार के जी एक रुपये का फ़ायदा, तो हमें हो गया ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज़ का फ़ायदा। तो भाई एक्चुअल में ये बताओ ना, आपका राइस बेचने से आपको टोटल कितना मिला? मैं बता रहा हूँ ना, राइस की वजह से एक तो बाईस हज़ार fifty seven, twenty two thousand fifty seven के हिसाब से बेच देंगे तो एक तो हमें twelve lakh fifty four thousand, यही है ना, एक तो ये हमें मिल जाएगा पैसा, स्टॉक एक्सचेंज से हमें ट्वेंटी टू थाउजेंड अलग मिल जाएगा। तो टोटल हमें कितना मिला? टोटल हमें twelve lakh seventy six thousand रुपया मिला। एक इस हिसाब से टोटल बेचने पे ये मिला और स्टॉक एक्सचेंज से इतना मिला। तो और टोटल कितने में मिला? टोटल सर बाईस हज़ार। तो एक केजी हमें रियलाइज्ड प्राइस कितना पड़ा, इफेक्टिव प्राइस कितना पड़ा? Twelve lakh seventy six thousand divided by twenty two thousand. उस हिसाब से एक केजी हमें कितने का पड़ा? फिफ्टी एट रुपीज़ का पड़ा एक केजी। ये पूछा है उन्होंने, ठीक है। तो इसमें क्या खास बात थी और ये करवाए क्यों? ये क्वेश्चन आप कैसे बोल सकते हो कि ये क्वेश्चन नया था? इसमें तो कुछ ऐसी बात नहीं थी, बस एक पॉइंट की वजह से मैं ये क्वेश्चन करवाया, क्योंकि यहाँ सेल लिखा है तो बहुत सारे बच्चों ने इसमें शॉर्ट पोजीशन लिखकर आ गए थे, जबकि कैश मार्केट में ये हमारा लॉन्ग पोजीशन है। बाकी इस क्वेश्चन में ऐसा कुछ नहीं था करवाने वाला कि मैं आपको, क्योंकि कॉन्सेप्ट्स आपके अच्छे तो समझाने वाली कोई बात ही नहीं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले। हाँ सर, ये उन्होंने किया है। हाँ सर, सॉल्यूशन भी एक बार चेक कर ले क्या? Yes, long position in cash market लिखा हुआ है, ये आपको लिखना पड़ेगा। और इसको काटना है, मिटिगेट करना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा? आपको सेल करना पड़ेगा in future. This is short position in future market. और फिर गेन पूछा है तो बोले गेन ऐसे निकाला, टोटल मिलाकर बाईस हज़ार के जी फिफ्टी सेवन के हिसाब से ये बेचोगे और ट्वेंटी टू थाउजेंड आपने फ्यूचर से कमाया, तो total twelve lakh seventy six thousand आ गया। और टोटल बाईस हज़ार के जी पे आए तो एक के जी पे इफेक्टिव रियलाइज्ड प्राइस आपका फिफ्टी एट रुपया कमाया आपने एक के जी पर। ठीक है जी, ठीक। सिंपल क्वेश्चन था, सिंपल था, मैं मानता हूँ कि सिंपल था, पर सिंपल क्वेश्चन में भी गलतियाँ हो जाती है ना यार।
क्वेश्चन नंबर थ्री, ये भी आरटीपी में डाला हुआ है, नवंबर 2021, नवंबर 2021 मतलब अभी वाली आरटीपी का है भाई ये क्वेश्चन, तो ये तो मैंने करवाया होगा। सर छोड़ो ना कहाँ करवाया, ओल्ड में भी होगा या न्यू में भी होगा, सिंपल सी बात है, क्योंकि आरटीपी जो ओल्ड में है वही न्यू में भी है। ठीक है, हालांकि ये क्वेश्चन एग्जाम में भी आया है और ये इस बार के आरटीपी में डाला ऐसा नहीं है, इससे पहले वाली आरटीपी में भी ये क्वेश्चन डाला हुआ है। चलिए करें क्वेश्चन। यस, ये क्वेश्चन स्पेशली बीटा मैनेजमेंट का है। बीटा मैनेजमेंट एक फॉर्मूला था, number of contract is equal to value of portfolio, ऐसा कुछ कॉन्ट्रैक्ट है। जिन्होंने मुझसे क्लास कर रखा होगा तो उन्हें पता होगा, जिन्होंने नहीं भी किया होगा तो कोई दूसरे तरीके से किया होगा, पर किया है आपने, आपको आता है इतना मैं जानता हूँ। लिखा details about portfolio of shares of an investor is as below. तीन company, A limited, B limited, C limited, number of shares है in lakhs, three lakhs, four lakhs, two lakhs, price per share दिया है। मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पोर्टफोलियो का वैल्यू निकल जाएगा और हर एक का बीटा दिया हुआ है। The investor thinks that risk of portfolio is very high. बोले जो रिस्क है ना वो बहुत ज़्यादा है। रिस्क का मतलब यहाँ सर, यहाँ रिस्क क्या होगा, सिंपल सी बात है, बीटा ही की बात कर रहा होगा, क्योंकि स्टैंडर्ड डेविएशन वगैरह तो है नहीं। रिस्क बहुत हाई है। And wants to reduce the portfolio 2.9। बेटे पोर्टफोलियो का बीटा रिड्यूस करके 0.91 करना चाहता है और बोले अभी पोर्टफोलियो का बीटा बहुत ज़्यादा हाई है। मतलब अगर मैं पोर्टफोलियो का बीटा निकालूंगा तो सिंपल सी बात है 0.91 से कम आएगा कि ज़्यादा आएगा, ज़्यादा ही आएगा। सर ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन क्यों पूछ रहे हो आप, ठीक है। He is considering two below mention alternatives strategy. दो अल्टरनेटिव स्ट्रेटजी है आपके पास। बीटा मैनेजमेंट है, बीटा ज़्यादा आएगा तो बीटा को कम करने की दो स्ट्रेटजी है। कौन कौन सा? पहला बोले डिस्पोज ऑफ कीजिए part of his existing portfolio. जो पोर्टफोलियो है सब में बीटा ज़्यादा है, ज़्यादा है, ज़्यादा, बोले इसमें से आप डिस्पोज ऑफ कीजिए, बेच दीजिए सिक्योरिटीज, ठीक है, और फिर उसके बदले में और उतने ही रुपए का आप रिस्क फ्री सिक्योरिटी एक्वायर कर लीजिए, क्योंकि रिस्क फ्री सिक्योरिटीज में तो बीटा होता ही नहीं है, जीरो होता है बीटा, रिस्क होता ही नहीं है, रिस्क फ्री नाम ही लग रहा है। पहला, बीटा को आप मैनेज करने की कोशिश करो। अभी बीटा ज़्यादा है, हालांकि हमें पोर्टफोलियो बीटा निकालना पड़ेगा, अभी बीटा ज़्यादा है और उस बीटा को हमें 0.91 लाना है, तो भैया एक ही तरीका, दो तरीके हैं वैसे, वैसे तो मैंने आपको बहुत सारे मेथड समझा रखे हैं बीटा मैनेजमेंट के, पर एक तरीका है। तरीका क्या है कि साहब आपके पास जो सिक्योरिटी है A limited, B limited, C limited, इसको डिस्पोज ऑफ कीजिए, कितने का, ये हमें सोचना पड़ेगा, यही तो निकालना है कितने का, और उसके बदले में रिस्क फ्री सिक्योरिटी परचेज कर लीजिए। वो रिस्क फ्री का बीटा कितना होता है? जीरो। सर तो कौन सा ए कि बी कि सी? क्वेश्चन बताता ना कि सिक्योरिटी ए को बेचना, ए लिमिटेड को, तो थैंक गॉड, पर यहाँ कुछ बताया नहीं है, तो सिंपल सी बात है यार, तीनों को थोड़ा थोड़ा बेचोगे तो थोड़ा थोड़ा कितना वो देखेंगे ना, वेटेड एवरेज करेंगे, कुछ ना कुछ तो करेंगे। तो पहला तरीका ये हो गया। दूसरा, take appropriate position on Nifty future which are currently traded 8125 and each Nifty 200। ये तो मैंने आपको करवा रखा। दिस इज जिस बात का डर है उसी पे बैटिंग करते हैं, ये मैंने आपको समझा। यहाँ आपने ऑलरेडी होल्ड कर रखा है ये स्टॉक्स, आप क्या चाहोगे सर रेट बढ़े, पर अगर गिर गया तो, गिर गया तो शॉर्ट पोजीशन ले लो। तो वही करने वाले हैं हम, शॉर्ट पोजीशन लेने वाले हैं। दो तरीके से बीटा मैनेज किया जा सकता है यहाँ इस क्वेश्चन के हिसाब से। या तो आप रिस्क फ्री को ऐड करो और एग्जिस्टिंग सिक्योरिटी को बेच दीजिए, दूसरा आप शॉर्ट पोजीशन ले लीजिए फ्यूचर मार्केट में। कॉन्सेप्ट है इस पे, बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है और मुझे ऐसी पूरी उम्मीद है कि आपने कॉन्सेप्ट किया होगा। ठीक, पहला क्या मांगा है? पहला मांगा है sir portfolio beta. Portfolio beta तो वेटेड एवरेज है, इसमें तो ज़्यादा मेहनत लगेगी नहीं। तो भाई A limited, B limited, C limited, number of shares है, मार्केट प्राइस है, तो दोनों को मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया इन लैक्स में फाइव थाउजेंड लैक्स। इसका वेटेड एवरेज भी कर लिया बीटा से, तो बीटा इंटू तो वन पॉइंट थ्री चार जीरो आ गया। तो भाई अभी ऐसा है कि वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो आपके पास है फाइव थाउजेंड लैक्स और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो कितना आ गया one point three zero, three zero ही है ना, वन पॉइंट थ्री जीरो। और बीटा कितना करना चाहते हो? Point nine one. Risk free को ऐड करना दो तरीके करने के, सुनना दोनों तरीके मैं आपको समझा दे रहा हूँ। पोर्टफोलियो बीटा वेटेड एवरेज तो आपको निकालना आता है, हाँ सर। तो साहब पहला तरीका कि आपका बीटा रखना आपको पॉइंट नाइन वन, ठीक है, पॉइंट नाइन वन रखना है। आपके पास पोर्टफोलियो पहले से कितना ही का है, फाइव थाउजेंड का, और इसका बीटा कितना है, वन पॉइंट थ्री जीरो। कोई दिक्कत नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इसमें से कुछ अमाउंट आप बेच दोगे, कितने, जिसका बीटा है वन पॉइंट थ्री जीरो, कुछ अमाउंट, कुछ अमाउंट को मैंने एक्स बोल दिया सर। कुछ अमाउंट हम परचेस कर लेंगे जिसका बीटा है zero. This is risk free.
मेरी बात समझना, मैं एक इक्वेशन बनाने की कोशिश कर रहा हूँ वेटेड एवरेज बीटा। मैं कह रहा हूँ यार पाँच हज़ार है, उसका बीटा वन पॉइंट थ्री ज़ीरो, उसमें से कुछ हम बेच देंगे, कुछ का मतलब एक्स, मुझे अमाउंट ही पता करना, उसका बीटा रहेगा वन पॉइंट थ्री ज़ीरो, और कुछ हम परचेस करेंगे उसका बीटा रहेगा जीरो। और टोटल अगर मैं कहूँ टोटल इनको जोड़ोगे कि मेरा पोर्टफोलियो कितने का, पोर्टफोलियो तो फाइव थाउजेंड का ही होगा। क्या इस तरह से हम वेटेड एवरेज बीटा निकालते हैं? हाँ, तो दिक्कत नहीं होनी चाहिए। पाँच हज़ार इंटू पॉइंट नाइन वन कर लो, तो सर ये आ गया four five five zero, six thousand five hundred minus one point three zero x, और उधर वाला तो जीरो ही होगा, इधर माइनस हो जाएगा minus four five five zero, जो भी आएगा डिवाइडेड बाय वन पॉइंट थ्री, तो एक्स का वैल्यू आ गया फिफ्टीन हंड्रेड लैक्स। तो सर इसका मतलब क्या हुआ है? इसका मतलब सीधी सी बात है भाई, पंद्रह सौ लाख रुपया के हम सिक्योरिटी बेचेंगे और पंद्रह सौ लाख रुपए का रिस्क फ्री सिक्योरिटी परचेज करेंगे। पंद्रह सौ लाख रुपए का फिफ्टीन हंड्रेड लैक्स का जो एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो वो डिस्पोज ऑफ करेंगे और उतने ही पैसों का हम रिस्क फ्री सिक्योरिटी एक्वायर करेंगे। एक ऐसे भी कर सकते थे। दूसरा तरीका क्या हुआ सर? दूसरा तरीका कि आपको कितना चाहिए बीटा? सर हमें चाहिए पॉइंट नाइन वन। एग्जिस्टिंग बीटा कितना है? वन पॉइंट थ्री जीरो। इसको आप वेट ऑफ ए ले लीजिए, ठीक है, plus zero into one minus weight of A ले लीजिए। ये भी आपके ने किया हुआ है, ऐसा तो है नहीं है, तो फाइनली जीरो हो जाएगा, तो सीधा सीधा वेट ऑफ ए निकल जाएगा। Weight of A is equal to point nine divided by one point three zero, point nine one है यार, पॉइंट सेवन, मतलब सत्तर परसेंट पैसा आप पोर्टफोलियो में पड़ा रहने दो। सेवेंटी परसेंट मतलब फाइव थाउजेंड लैक्स का सेवेंटी परसेंट आप रहने दीजिए, तो आप रहने दीजिए पोर्टफोलियो में थर्टी फाइव हंड्रेड लैक्स, और फिफ्टीन लैक्स आपको कहाँ पैसा लगाना पड़ेगा? रिस्क फ्री में पैसा लगाना पड़ेगा फिफ्टीन हंड्रेड लैक्स। वही बात है, आप जैसे भी कर लो। तो दूसरे पॉइंट का आंसर बड़ा सिंपल है, value of risk free security और value of risk free security कितना आ जाएगा? Value of risk free security fifteen hundred lakhs. अब बोल रहे ठीक है भैया पंद्रह सौ लाख का हम शेयर्स बेच देंगे एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो, तो किसका कितना शेयर्स बेचोगे साहब, किसका कितना? तो वो तो डिपेंड करेगा। पंद्रह सौ लाख रुपए का आपको शेयर्स बेचना है तो वेट निकाल लीजिए। नंबर ऑफ शेयर्स पूछा है तो पहले अमाउंट निकालना पड़ेगा, पहले तो किस रेशियो में बेचोगे, तो रेशियो मतलब ये वाला वेटेड एवरेज, इस रेशियो में बेचेंगे थर्टी सिक्सटी टेन, तो थर्टी परसेंट पंद्रह सौ लाख Fifteen hundred into point three, चार सौ पचास लाख एक का, point six into fifteen hundred, नौ सौ लाख रुपए और point one one fifty lakhs. ठीक, इतने लैक्स का हमें शेयर्स बेचना पड़ेगा। और शेयर का प्राइस कितना चल रहा है, फाइव हंड्रेड, यहाँ शेयर का प्राइस कितना चल रहा है सात सौ पचास, और यहाँ शेयर का प्राइस कितना, तो क्या नंबर ऑफ शेयर्स कितने हम सेल करेंगे ये निकाला जा सकता है कि हाँ। तो पहले उन्होंने वेट निकाला, थर्टी परसेंट आया, उस हिसाब से इन्होंने निकाला, फाइनल आंसर आ जाएगा पंद्रह सौ लाख। और कितने शेयर्स बेचना उन्होंने यहाँ निकाल लिया, कितने शेयर्स बेचना है, तो यहाँ निकला देखो वेट एक शेयर इतने का, तो इतने नंबर ऑफ शेयर्स बेचे जाएंगे। ठीक है, ठीक है सर, आगे चलें। यस, तो पॉइंट नंबर वन हो चुका है हमारा, पॉइंट नंबर टू भी हो गया, पॉइंट नंबर थ्री भी हो गया। Point number four D, number of Nifty contract to be bought और सोल्ड। तो ये सिंपल सी बात है, नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकालने का फॉर्मूला हुआ करता था, value of portfolio into beta of portfolio, नहीं टारगेट बीटा पहले होता था sir, yes, target beta minus beta of portfolio divided by, आगे क्या लिखते थे, F into M into beta of future. Sir logic क्या फॉर्मूले का बेटे, एक एक चीज़ डिस्कशन किया, एक एक चीज़। तो जो मेरे बच्चे वो बिल्कुल नहीं, और जिन, जिन्होंने, जिन्होंने जिन भी टीचर से पढ़ रखा होगा उन्होंने इसका एक्सप्लेनेशन आपको दिया होगा साहब। तो, अ, जिनको ये फॉर्मूला बिल्कुल पसंद नहीं है उनको पसंद करने की ज़रूरत भी नहीं है, भूल जाओ इस फॉर्मूले से मतलब नहीं, आप अपने हिसाब से करो, ठीक है। तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स कैसे निकालते हैं, तो चेक करो वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो हमारा कितने का है सर, पाँच हज़ार लाख। टारगेट, टारगेट बीटा कितना रखना, point nine one minus beta of portfolio कितना है, one point three zero divided by future price कितना है, ये दिया current eight one two five, multiplier कितना जाएगा टू हंड्रेड, और बीटा ऑफ फ्यूचर मार्केट का बीटा वन मानते हैं, इंटू एक लाख कर देना, पाँच हज़ार लैक्स, लैक्स में हो रहा ना काम, point nine one minus one point three into five thousand divided by eight one two five divided by two hundred into एक लाख, तो वन ट्वेंटी कॉन्ट्रैक्ट्स माइनस में आए तो क्या करते थे हम लोग, शॉर्ट, और शॉर्ट ही करना पड़ेगा, ठीक। ये बात मैं डिस्कशन कर चुका हूँ।
इन्होंने भी 120 कॉन्ट्रैक्ट्स ही निकाला है। ठीक है, पॉइंट नंबर डी में कोई दिक्कत नहीं। अब लास्ट पॉइंट बचा है, जरा वो भी समझ लेते हैं। The value of portfolio beta, बोले पोर्टफोलियो बीटा निकालिए अगर निफ्टी 2% से बढ़ जाता है तो। ये सब कुछ कर लिया आपने, शॉर्ट पोजीशन ले लिया 120 कॉन्ट्रैक्ट पे, पर उनका ये कहना है कि अगर निफ्टी बढ़ जाता है, निफ्टी कितने परसेंट से बढ़ा सर? सर निफ्टी बढ़ा है 2% से। निफ्टी मार्केट, मार्केट अगर 2% से बढ़ता है तो 2% से बढ़ा तो मेरा पोर्टफोलियो क्या होगा? पोर्टफोलियो में भी तो चेंज होगा ना। यस, और पोर्टफोलियो कितने परसेंट से, तो बीटा कितना है 1.3, बढ़ रहा है कि गिर रहा है? तो वैल्यू इफ राइस बढ़ रहा है तो पोर्टफोलियो कितने का है सर? पोर्टफोलियो का बीटा कितना है 1.30, तो two into one point three zero, two into one point three, तो 2.6%। तो मेरा पोर्टफोलियो 2.6% से बढ़ेगा, 2.6% से बढ़ेगा। बात समझ में आ रही है? हाँ सर। निफ्टी मार्केट बढ़ रहा है, कितने परसेंट से मार्केट बढ़ रहा है? 2% से मार्केट बढ़ रहा है, 2% से, तो मेरा पोर्टफोलियो 2.6% से बढ़ेगा। तो इससे पोर्टफोलियो बीटा में क्या अंतर आएगा? पोर्टफोलियो बीटा निकालिए बोल रहा है। आराम से सोचते हैं कितना प्रॉफिट या लॉस होने वाला, दिस इज इंपॉर्टेंट। इस टाइप का एक क्वेश्चन है और बड़ा क्वेश्चन है ये, आराम से समझना। ये, ये वाला पॉइंट मेरा सबसे फेवरेट है, पॉइंट नंबर ई। ठीक है सर, हो क्या रहा है जरा सोचते हैं। मेरा पोर्टफोलियो था कितने का सर? 5000 लैक्स का। ठीक है, इसको हटा दूं एक मिनट के लिए। सर आपका पोर्टफोलियो था 5000 लाख का और पोजीशन कौन सा था मेरा? लॉन्ग, पक्का खरीदा तो लॉन्ग ही है। इसके अलावा क्या मैंने निफ्टी में भी पैसा लगाया है? यस, कितना पैसा लगा जरा देख ले निफ्टी में। सर 120 कॉन्ट्रैक्ट है, ये निकाला शॉर्ट पोजीशन लिख, 120 कॉन्ट्रैक्ट, तो कितने 120 कॉन्ट्रैक्ट और एक कॉन्ट्रैक्ट में कितना निफ्टी है? 200, और एक निफ्टी का प्राइस कितना? 8125। लैक्स में करते हैं इसको, लैक्स में देखते हैं कितना आ रहा। एक सौ बीस इंटू दो सौ into eight one two five divided by एक लाख, तो 1950 लैक्स।
कौन सा पोजीशन हो गया यहाँ? शॉर्ट। चलो जी, अब काम करते, अब मजा आएगा। अभी मैंने ये देखा कि मैंने, मैंने कितना पैसा लगाया है। एक तो पाँच हजार लाख का मेरा पोर्टफोलियो है जिसमें मेरा लॉन्ग पोजीशन और 1950 लाख का मैंने शॉर्ट पोजीशन ले रखा है निफ्टी में। किधर से कितना प्रॉफिट कितना लॉस जरा देख लेते हैं। शॉर्ट पोजीशन ले रखा था, ये बढ़ गया, यहाँ तो निपट गया दो परसेंट से, दो परसेंट का लॉस हो गया सर, यस सर दो परसेंट का लॉस हो गया। तो one nine five zero into two percent, तो सर थर्टी नाइन लाख का लॉस हो गया। पर इससे पोर्टफोलियो का वैल्यू तो बढ़ गया, और कितने से बढ़ा होगा? टू पॉइंट सिक्स परसेंट से। तो five thousand into two point six, नहीं five thousand plus two point six percent, तो सर आपका पोर्टफोलियो कितने का हो गया? फाइव वन थ्री जीरो लैक्स का पोर्टफोलियो हो गया। लेकिन इसमें से भाई आप तो हार गए फ्यूचर मार्केट में, मार्केट निफ्टी में हारे, तो वो थर्टी नाइन लैक्स यहाँ से देना पड़ेगा, ये आपका लॉस है थर्टी नाइन लैक्स, तो भी माइनस थर्टी नाइन, तो भी भाई मेरा five zero nine one lakhs, five zero nine one lakhs मेरा पोर्टफोलियो का वैल्यू है। जबकि पहले कितना था? फाइव थाउजेंड था, फाइव जीरो नाइन वन है। तो क्या परसेंटेज, क्या मेरा पोर्टफोलियो का वैल्यू बढ़ा? बढ़ा ना यार, कितने परसेंटेज से बढ़ा, क्या ये निकाला जा सकता है? यस, फाइव जीरो नाइन वन पहले कितना था? फाइव थाउजेंड डिवाइडेड बाय कितना जाएगा? फाइव थाउजेंड इंटू हंड्रेड। क्या कोई परसेंटेज में बता सकता है कितने से बढ़ा? वन पॉइंट एट टू परसेंट से बढ़ा। तो टोटल मेरा पोर्टफोलियो one point eight two percent से बढ़ा, जबकि मार्केट कितने से बढ़ा? टू परसेंट से। मार्केट टू परसेंट से बढ़ा, मार्केट टू परसेंट से बढ़ा, पर मेरा पोर्टफोलियो टू परसेंट से नहीं, सिर्फ वन पॉइंट एट टू परसेंट से। तो क्या आप, अ, सेंसिटिविटी निकाल सकते हो, बीटा निकाल सकते हो? हाँ सर, one point eight two divided by two, तो सर बीटा तो पॉइंट नाइन वन आया और ये बीटा तो अचीव हो गया। यही तो हम समझाने की कोशिश करते हैं बीटा मैनेजमेंट में कि देखो किस तरह से बीटा अचीव किया जा सकता है। हालांकि वहाँ कॉन्सेप्ट्स है और कॉन्सेप्ट्स में टाइम भी लगता है, लेकिन यहाँ क्वेश्चन भी इतना प्यारा बनाया गया कि वो बताना चाहता कि देखो जी बीटा अचीव हो गया, भले ही मार्केट में चेंज हुआ था। खैर हम ज़्यादा डिस्कशन ना करें इस टॉपिक पे, और हमारा आंसर आ गया, यही उन्होंने किया वर्किंग जो मैंने करवाया था। ठीक है जी, ठीक है सर, नेक्स्ट क्वेश्चन ले ले। सर ये तो बड़े बड़े क्वेश्चन है सर। हाँ क्वेश्चन उठाया ही ऐसे, ये क्वेश्चन थोड़ा सा आसान है, इसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। क्वेश्चन नंबर फोर, कॉन्सेप्ट तो ऐसा कोई ज़्यादा नया नहीं है, मतलब कॉन्सेप्ट तो, तो कुछ नया है ही नहीं, बस क्वेश्चन आ गया इसलिए मैं करवा दे रहा हूँ। मैंने कहा ना मेरा, मेरी ड्यूटी है क्वेश्चन करवाना नहीं। मार्जिन का क्वेश्चन है, मार्जिन कब आया था? ये एग्जाम में आया था जनवरी 2021, न्यू सिलेबस। और सुनो 8 नंबर का क्वेश्चन था, 8 नंबर का, जनवरी, अभी अभी की बात है, जनवरी attempt. लिखा था price of March Nifty future contract on a particular day 9170, price है 9170, ठीक है। The minimum trading lot on a Nifty future is 50, ठीक। इनिशियल मार्जिन, अच्छा इनिशियल मार्जिन is 8% is साथ में लगा होना चाहिए 8%, and maintenance margin is 6%। एक बार मार्जिन का अमाउंट निकाल लेते हैं। तो भाई सबसे पहले बात किसकी कर रहे थे? Initial margin. Initial margin 9170 50, इतना पैसे पे तो आपको बैटिंग करनी पड़ेगी, और इस पे कितना परसेंट आपको 8% देना है। ये आ गया मेरा इनिशियल 36,680। और मेंटेनेंस की बात कर लेते हैं, 9170 इंटू फिफ्टी इंटू सिक्स परसेंट, सर ये आ गया 27510। हम जब भी बैटिंग करेंगे हमें मार्जिन जमा करना पड़ेगा ब्रोकर के पास 36680। हमें प्रॉफिट होता है तो हम मार्जिन विड्रॉ कर सकते हैं, पर इसमें विड्रॉ वाली ऐसी कोई बात नहीं है सर। तो ये मेंटेनेंस मार्जिन, इनिशियल मार्जिन क्या होता है? जो हमें शुरू में जमा करना होता है। मेंटेनेंस मार्जिन क्या होता है? बाई चांस आप हार रहे हो, हार एक दिन दो दिन, और आपका मार्जिन का बैलेंस कम होगा ऑटोमेटिक। हाँ सर, और एक समय ऐसा भी आ सकता है कि मार्जिन का बैलेंस इस लिमिट से भी कम हो जाए। हाँ, तो फिर उस कंडीशन में ब्रोकर आपसे मार्जिन मंगवाएगा। अच्छा सर, सर सपोज हमारा मार्जिन का बैलेंस अगर 26,000 हो गया, 26,000 हो गया, तो क्या ब्रोकर मार्जिन कॉल करेगा? हाँ, मार्जिन कॉल करेगा। और कितना कॉल करेगा सर? इसका डिफरेंस नहीं भाई नहीं, ये मार्जिन जब मंगवाया जाएगा तो वापस आपको यहाँ तक पहुंचाना पड़ेगा। It means आपसे मार्जिन कितना कॉल किया जाएगा? 27510 माइनस 26,000 नहीं, इतना आपको वापस कहाँ तक पहुंचाना पड़ेगा? वापस इनिशियल मार्जिन तक पहुंचाना पड़ेगा। बच्चे ये बात भूल जाते हैं, उनको कितनी भी बार समझाओ कि साहब मार्जिन कॉल जरूर होगा, ये लिमिट है, इससे अगर नीचे का तो मार्जिन कॉल हो जाएगा, लेकिन मार्जिन जब कॉल करोगे तो यहाँ तक नहीं मंगवाएगा कभी भी ब्रोकर, वापस इनिशियल मार्जिन तक मंगवाएगा। बाकी इस क्वेश्चन में कुछ नहीं है। ठीक है, वो बोल रहा है कि ठीक है 9170 जब प्राइस था तब बैटिंग किया गया और पहले दिन प्राइस ये हो गया 9380, 9520, 9100, ये चार पाँच दिनों का प्राइस दिया हुआ है। ठीक है, you are required to calculate mark to market cash flow and daily closing balance. Mark to market daily margin में चेंज होगा, यस, तो बोले ठीक है आप निकालिए मार्क टू मार्केट और क्लोजिंग बैलेंस निकालिए। अगर आपका कौन सा पोजीशन है, लॉन्ग पोजीशन है, लॉन्ग पोजीशन का मतलब समझ रहे हैं प्राइस बढ़ेगा, या फिर आपका कौन सा पोजीशन है, शॉर्ट पोजीशन। शॉर्ट पोजीशन का मतलब क्या, दो अलग-अलग मार्जिन अकाउंट बनाने पड़ेंगे। और फिर लास्ट में क्या बोला, नेट प्रॉफिट और लॉस। अगर आपने लॉन्ग पोजीशन ले लिया होता तो क्या होता, अगर आपका शॉर्ट पोजीशन होता तो क्या होता। सर 9170 से क्या होना चाहिए, लॉन्ग पोजीशन बढ़ना चाहिए, क्या बढ़ा, यस जीत गए, क्या बढ़ा, यस और जीते, क्या कम हो गया, यस लॉस, क्या कम हो गया, यस लॉस, क्या कम हो गया, बढ़ गया तो प्रॉफिट। बस आपको ये देखना, तो पहले काम करें, यस कैलकुलेशन तो करना ही पड़ेगा, और प्रॉफिट लॉस निकाल लेंगे। पहले तो उन्होंने मार्जिन वार्जिन का कैलकुलेशन करके समझाया, बोले ठीक है इतना तो ये हो गया हमारा इनिशियल मार्जिन, ये हो गया मेरा हमारा मेंटेनेंस मार्जिन। प्राइस क्या हो गया, वैसे ये प्रेजेंटेशन अच्छा नहीं है, हमें क्लोजिंग प्राइस अलग से दिखाना चाहिए, पर उन्होंने नहीं दिखाया तो कोई बात नहीं। प्राइस कितना हो गया, nine three eight zero, nine three eight zero. तो क्या हम लोग जीत गए? यस, कितने से, 10,500 से। तो जो मार्जिन था मेरा 36,680, उसमें 10,500 ऐड होके हो गया 47,180। अब जब हम कंपैरिजन करेंगे तो इनिशियल प्राइस से नहीं करेंगे, मार्क टू मार्केट, मतलब समझ रहे हो, अब हमारा ये वाला प्राइस हो जाएगा। जो प्राइस था ना जिसपे हमने बैटिंग कर रखे थे वो ऑटोमेटिक चेंज होके अभी वाला प्राइस हो जाएगा। ठीक है, तो अब हम कहेंगे कि यार 9380 से बढ़ना चाहिए, और 9380 से बढ़ गया 952, अभी फिर प्रॉफिट कमाया 50 कॉन्ट्रैक्ट है, 7000 का प्रॉफिट मार्जिन और बढ़ गया हमारा 54180 हो गया। अब हम क्या सोचेंगे, अब हम सोचेंगे क्या कि सर 9520 से ज़्यादा बढ़ना चाहिए, और किस्मत इस बार खराब, और 9100 हो गया लॉस, और कितने का लॉस हो गया, 21,000 रुपये का लॉस हो गया। अब देखते हैं कितना था, 54,180 माइनस 21,000, तो 33180 हो गया। मार्जिन का बैलेंस यहाँ कितना हो गया, 33180। क्या मार्जिन कॉल किया जाएगा? नहीं, ब्रोकर आपसे मार्जिन तभी बल मंगवाएगा जब मार्जिन का बैलेंस 27,510 से कम हो जाएगा।
ठीक, अब हम कहे ठीक है भगवान किया तो किया, अब 9100 से प्लीज़ बढ़ा दीजिए, और भगवान ने फिर कम कर दिया। ओहो, अब फिर देखते क्या फिर लॉस हो गया, कितने का, सात हज़ार रुपये का लॉस हो गया। तो three three one eight zero minus seven thousand. ओहो, बैलेंस तो साहब कितना बचा, बैलेंस two six one eight zero बचा यहाँ, और जबकि बैलेंस मेंटेनेंस मार्जिन है टू सेवन, क्या कम हो गया? हाँ, तो क्या initial maintenance margin, margin variation margin बोलते हैं इसको, क्या वो मंगवाया जाएगा? हाँ, और कितना मंगवाया जाएगा? वापस आपको कहाँ तक करना पड़ेगा? वापस आपको इनिशियल तक करना पड़ेगा, मतलब three six six eight zero minus two six one eight zero, तो आपसे मार्जिन मंगवाया गया है दस हज़ार पाँच सौ, और अगले दिन प्राइस फिर बढ़ गया, तो ये प्रॉफिट है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है? नहीं सर, लॉन्ग पोजीशन है तो कोई ऐसी शॉर्ट का भी होगा, पर उसमें प्रॉफिट लॉस पूछा है तो प्रॉफिट लॉस तो बड़ा आसान है करने के लिए। आपको मिला कितना, कितना सर? हमको मिला four five six eight zero, हमें मिला four five six eight zero, और हमने लगाया था, एक तो लगाया था initial margin three six six eight zero, और बीच में हमसे मार्जिन कॉल भी किया गया दस हज़ार पाँच सौ। तो आराम से प्रॉफिट लॉस हमें मिला इतना, लास्ट में मार्जिन हम ले जाएंगे अपना जितना भी लगाया, मतलब जितना भी बचा होगा, लेकिन एक तो ये लगाया था शुरू में और दस हज़ार पाँच सौ और दिया था हमने ब्रोकर को, तो four five six eight zero minus three six six eight zero minus ten thousand five hundred, तो साहब पंद्रह सौ रुपये का हमको लॉस हो गया। अगर हमारा कौन सा पोजीशन है, लॉन्ग पोजीशन। ऐसे ही किसका है, ऐसी बात हो रही है शॉर्ट पोजीशन, ये शॉर्ट पोजीशन इतना लगाया, प्राइस क्या होना चाहिए, प्राइस सर nine one seven zero से कम होना चाहिए, और यहाँ क्या है, प्राइस बढ़ गया, तो लॉस तो शुरू में ही हो गया, और कितने का लॉस हो गया, दस हज़ार पाँच सौ का, छत्तीस हज़ार छः सौ अस्सी माइनस दस हज़ार पाँच सौ, तो टोटल हो गया sir two six one eight zero. क्या मेंटेनेंस मार्जिन से नीचे चला गया? यस, तो वापस मार्जिन कॉल किया जाएगा, कितना मार्जिन कॉल किया जाएगा, दस हज़ार पाँच सौ। ठीक है, उसके बाद फिर लॉस हो गया सात हज़ार का, ठीक है, पर ये मेंटेनेंस मार्जिन से नीचे नहीं गया है, तो अभी मार्जिन कॉल नहीं होगा। उसके बाद तो यार प्राइस कम हो गया तो हमें फ़ायदा है, तो फिर इसे मुझे ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं। मेरे ख्याल से अगर मैं आपको लॉन्ग पोजीशन डिस्कस कर चुका हूँ तो शॉर्ट पोजीशन वाला आप कर लेंगे क्वेश्चन। ठीक है, ठीक है सर, इस तरह से उन्होंने प्रॉफिट लॉस निकाला, वो आपके सामने है। अगला क्वेश्चन ले चलते हैं थोड़ी देर में, ठीक है, दो मिनट में नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहा।
चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहा है और ये है क्वेश्चन नंबर फाइव। ये भी एग्ज़ाम में आया था और एग्ज़ाम में एग्ज़ाम में एग्ज़ाम में नवंबर 2019 न्यू सिलेबस में छः नंबर का क्वेश्चन था। वैसे जनरली आठ नंबर के क्वेश्चन आते हैं, पर ये छः तो हो सकता है एक क्वेश्चन दस नंबर का रहा होगा, दस नंबर, छः नंबर, सोलह, सिक्सटीन। पढ़ते क्या क्वेश्चन देखो, a future contract is available on R limited that pays an annual dividend rupees, annual dividend rupees four, ठीक है, whose stock is currently 125, this is spot price, spot price है 125, ठीक है। इस future contract calls for delivery of thousand shares of to stock in one year, daily marketing marking to market the corporate मतलब आर एफ रिस्क फ्री रेट है आठ परसेंट, डिविडेंड का अमाउंट दिया हुआ है, पीरियड कितना है जी, one year. Given the above information what should be the price of one future contract. Price पूछ रहा फ्यूचर का, तो थ्योरेटिकल फ्यूचर प्राइस निकालना एफ, और एफ का formula spot price, spot price फिर क्या होता था वन प्लस आर कर दो इसको, और डिविडेंड का अमाउंट दिया है तो डी अलग से, अगर डिविडेंड यील्ड दिया था तो आर माइनस डी पीरियोडिकल कर लेते। बोलो क्या स्पॉट प्राइस पता है सर 125, रेट ऑफ इंटरेस्ट है 1.08 और डिविडेंड का अमाउंट कितना दिया है सर जी 4। This is theoretical future price. 125 into one point zero eight minus four, answer आ जाएगा रुपीज 131। पर यहाँ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट का प्राइस पूछ रहा है, ये तो एक फ्यूचर का, तो एक थाउजेंड शेयर्स तो इंटू थाउजेंड कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं। तो sir rupees one lakh thirty one thousand, one lakh thirty one thousand, कोई दिक्कत? पॉइंट नंबर वन में सर कोई प्रॉब्लम ही नहीं होनी थी, ठीक है। Point number one. Point number two, if the company stock price decreases by six percent, बोले जो स्टॉक का प्राइस है ना 125, ये अगर 6% से डिक्रीज हो जाता है तो, तो क्या होगा प्राइस ऑफ। सिंपल सी बात है भाई, 125 की जगह हम 6% से डिक्रीज करते हैं, माइनस सिक्स परसेंट, छः परसेंट ही है ना, कितने परसेंट, छः परसेंट से डिक्रीज हो रहा है, one twenty five minus six percent. तो यहाँ हम कर देंगे one one seven point five zero, तो यहाँ जाएगा one one seven point five zero into one point zero eight minus four, तो फिर उसमें आ जाएगा one twenty two point nine zero into thousand से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये आ गया rupees one lakh twenty two thousand nine hundred. बात समझ में आ रही है? अगर प्राइस कम होगा तो फ्यूचर प्राइस भी ऑटोमेटिक कम होगा ना, या theoretical future price. As a result of the company stock price decreases, stock का प्राइस बोले डिक्रीज हो जाता है। एक इन्वेस्टर है जिन्होंने लॉन्ग पोजीशन ले रखा है in one future contract of R limited. भाई साहब जब ये प्राइस है और इस पे आपने कौन सा पोजीशन ले रखा है, लॉन्ग पोजीशन 131 से, लेकिन प्राइस क्या हो गया, डिक्रीज होके ये हो गया, तो बताइए आपको प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस? तो ये तो कोई भी बता देगा कि इस चक्कर में आपका फ्यूचर प्राइस भी डिक्रीज होगा और आपका लॉन्ग पोजीशन है तो आपको लॉस हो जाएगा माइनस वन थर्टी वन थाउजेंड। आपका लॉन्ग ही पोजीशन है कि शॉर्ट? लॉन्ग पोजीशन है, आपको लॉस हो गया और कितने रुपए का लॉस हो गया, आपको हो गया रुपीज़ एटी वन हंड्रेड का लॉस हो गया। That's it. आप मार्जिन और टैक्स को इग्नोर कर देंगे। वाओ, तो भाई मार्जिन कहाँ है और टैक्स भी कहाँ है, हम तो वैसे ही दिए ही नहीं है तो इग्नोर ना यार। कुछ भी क्वेश्चन बनाते हैं। सो एक्चुअल मैंने यहाँ एक लाइन, ये क्वेश्चन आई सी एस आई का है, आई सी एस आई, सी एस का, वहाँ ना मार्जिन और टैक्स भी दिया हुआ था, तो इसलिए उन्होंने ऐसा लिखा था। इन भाई साहब ने वहाँ से भी हटा दिया और यहाँ भी लिख दिया नोट। छोड़ो सर, बुराई करने से क्या होगा। आंसर आपका 8100 आ जाएगा। प्रेजेंटेशन आप देख लीजिएगा, प्रेजेंटेशन ऐसी हो तो ज़्यादा अच्छा। ये क्वेश्चन सर बहुत हो गया, फ्यूचर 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 फ्यूचर, परेशान हो गए थे हम फ्यूचर। ये क्वेश्चन आया option binomial, two period binomial, या फिर इसको क्या बोलते हैं हम, मल्टी पीरियड बाइनोमियल। आ, सर ये क्वेश्चन कब आया था, तो देखा जाए तो ये क्वेश्चन कब आया हुआ है ज़रा देख लो, आपको भी दिख जाएगा शायद। ये क्वेश्चन आया था नवंबर 2020 न्यू सिलेबस। और सुनो सर जी, 8 नंबर का क्वेश्चन था, एग्जाम का क्वेश्चन है। कॉन्सेप्ट्स वाइज बोलूं तो ये क्वेश्चन ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपसे ना बनाओ। तो सर आप करवा ही क्यों रहे जब इसमें कुछ नया कॉन्सेप्ट नहीं है। क्वेश्चन नया है इसलिए करवा रहा हूँ कि इस टाइप का क्वेश्चन हमने कभी किया नहीं है, किया नहीं, इस टाइप का तो किया है पर ये, ये वाली फिगर का क्वेश्चन नहीं आया है। इस क्वेश्चन को करवाने का कोई सेंस नहीं, पर ठीक है कर लेते हैं। तो क्वेश्चन में ना ही उन्होंने एक बाइनोमियल ट्री बनाकर दे दिया था। आज प्राइस है 100, 108 भी हो सकता, 95, मतलब 8% से बढ़ सकता, 5% से कम हो सकता। मतलब ये भी 8% से बढ़ना चाहिए, देख लेते हैं।
एक सौ सोलह point six four divided by one zero आठ, हाँ आठ परसेंट से बढ़ गया, ये पाँच परसेंट से कम होना चाहिए। एक सौ दो point six zero divided by एक सौ आठ, हाँ नाइन्टी फाइव परसेंट, ठीक है, बात समझ में आ गई। इट मीन्स अगर मैं कहूँ दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी मुझे, यू वन पॉइंट ज़ीरो एट दिख रहा है और डी पॉइंट नाइन फाइव ये भी दिख रहा है। यू और डी क्या है ये आपको अच्छे से पता है, बढ़ रहा है आठ परसेंट से, गिर रहा है पाँच परसेंट से। ये वन ईयर है, ये टू ईयर, मतलब टू पीरियड बाइनोमियल हो गया। Consider two year American, American call option दो होते थे, अमेरिकन और यूरोपियन। अमेरिकन बीच में भी एक्सरसाइज हो सकता था, यूरोपियन बीच में एक्सरसाइज नहीं होगा, सीधा मैच्योरिटी का एक्सरसाइज होगा, ये तो पता है सर। स्ट्राइक प्राइस कितना है? 98। This is important. Option कौन सा ये नहीं मालूम अभी तक। सर कॉल तो लिखा है ना सर, ठीक है। तो अभी क्या करते, सुनो सुनो मेरे हाथ, पे ऑफ निकाल लेते हैं। सबसे पहला काम तो वो करें। अगर यहाँ एक्सरसाइज हो जाता तो, तो one one six point six four minus ninety eight, sir यहाँ पे ऑफ आ गया एटीन पॉइंट सिक्स फोर, ठीक। एक सौ दो point six zero minus ninety eight, four point six, और यहाँ तो एक्सरसाइज जीरो है, zero. This is pay off. क्या यहाँ भी एक्सरसाइज हो सकता? हो सकता। कौन सा? अमेरिकन। तो यहाँ का पे ऑफ की बात करो तो कितना आ जाएगा? Pay off, pay off, pay off, pay off, sir pay off यहाँ नाइन्टी एट है, एक सौ, यहाँ दस रुपये का पे ऑफ, ठीक, और यहाँ जीरो, बस ठीक। दिस इज पे ऑफ, या जिसको बोलते हैं आप इंट्रिंसिक वैल्यू निकाला मैंने। Current price of stock hundred है, रिस्क फ्री है पाँच percent per annum with continuously compounding बोला है भाई, बोला है तो यूज करेंगे continuously compounding. Assuming two period, two time period of one year, ठीक है। Using the binomial model, uh, calculate the probability of price moving up और डाउन। प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला क्या आपको पता है sir ji? Sir P is equal to क्या करते थे, आर माइनस डी करते थे हम, E power R T minus D और यू माइनस डी भी कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है। बोलो E power R T one point zero five one two seven minus point nine five divided by one point zero eight minus point nine five. ये फॉर्मूला याद है कि नहीं? One point zero five one two seven Point seven seven, point seven eight. ठीक है, तो हो गया फिर तो कुछ रखा नहीं क्वेश्चन में। प्रोबेबिलिटी निकल ही गई हमारी। यहाँ का probability point seven eight minus one, point two two, point seven eight, point two two, point seven eight, point two two. एक काम तो हो गया, ठीक है जी, ठीक है। अभी क्या करना है, आपको बैक कैलकुलेशन करना होता है। दिस इज नोट, ये नोड टू के लिए वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकालेंगे, 18.64 into point seven, four point six into point eight divided by this, ठीक है, ये तो आता है ना आपको, यस सर। तो सबसे पहले नोड टू के लिए हम लोग काम कर रहे हैं, वैल्यू 18.64 into point seven eight M plus four point six into point two two M plus M R C divided by one point zero five one two seven, तो ये आ गया 14.79। ऐसे नोट थ्री के लिए निकालते हैं, ये तो जीरो ये ले लेते four point six into point seven eight divided by one point zero five one two seven, तो ये आ गया सर 3.41। अब यहाँ अमेरिकन ऑप्शन है तो चेक जरूर करना चाहिए, 10 बड़ा है कि ये बड़ा है। सर ये बड़ा, this is value of option at node two is equal to 14.79। अगर इंट्रिंसिक वैल्यू ज़्यादा होता तो हम इंट्रिंसिक वैल्यू ले लेते, कॉन्सेप्ट्स आपको पता है, विच एवर इज हायर लेते, क्यों लेते, लॉजिक आपको पता है। तो अब यहाँ से यहाँ पहुँचना है और यहाँ से यहाँ पहुँचना मतलब ये क्रॉस कर दो, अब ये हमारे लिए मेन हो गया, इधर तो है ही नहीं, तो आंसर आ जाएगा फाइनल आंसर 14.79 into point seven eight plus इधर कुछ आया 3.41 into point two two और डिवाइड किससे करोगे साहब, one point zero five five one two seven. This is final answer. This is 11.69। Question में कुछ था क्या, जैसे एक्सपेक्टेड पे ऑफ निकल, ये सब हो गया। क्वेश्चन में कुछ खास बात नहीं थी। ये क्वेश्चन क्या आपसे आराम से बन गया था? यस सर, हमसे एग्जाम में बन गया था, हमें अच्छी तरह से पता और बनना ही था। टू पीरियड बाइनोमियल मॉडल में ऐसा कुछ था ही नहीं, इस क्वेश्चन में कुछ नहीं था specially. Next question, question number दो ही क्वेश्चन बचे, question number seven, question number eight खत्म करेंगे।
क्वेश्चन सेवन भी एग्जाम में आया हुआ है और एग्ज़ाम में नवंबर 2019 ओल्ड सिलेबस में आठ नंबर का क्वेश्चन है, नवंबर 2019, ठीक है, पुराना क्वेश्चन। पढ़ते क्वेश्चन को शायद कुछ बातें समझ में आ जाए हम लोगों को। लिखा था NSE 50 index future are traded with rupees of rupees value being rupees hundred per index point. On 15 September the index close at 1195 and December future last trading day December 15 है, वर ट्रेडिंग एट 1225। क्या कहना क्या चाहता सर, समझा रहा हूँ क्या कहना चाहता। हम कहाँ हैं अभी, हम लोग सर यहाँ हैं। और आज की डेट कौन सी है? आज की डेट है 15 सितंबर, 15 सितंबर, 15 नौ। यहाँ का स्पॉट प्राइस हमको पता है और ये दिया है 1195, 1195। और जो 15 दिसंबर के लिए ट्रेडिंग होना 15/12 का, तो उसका फ्यूचर प्राइस भी दिया। कौन सी डेट का? इस डेट का फ्यूचर प्राइस दिया हुआ है 1225, ठीक है सर। ये फ्यूचर प्राइस थियोरेटिकल है, सवाल ही पैदा, एक्चुअल फ्यूचर प्राइस दिया है। अगर बोलेगा कि यही थियोरेटिकल है, यही एक्चुअल है, तो फिर बात खत्म हो जाएगी। The historical dividend yield on index 3% per annum and borrowing rate है 9.5%, ठीक है। डिविडेंड यील्ड भी दिया, रेट ऑफ इंटरेस्ट भी दिया। इट मीन्स आर दिया है 9.5% और डिविडेंड यील्ड दे रखा है 3%। Determine whether on September 15 December, whether on September 15 the December future contract were under price और ओवर प्राइस। तो सिंपल सी बात है कि वो ये जो है ये एक्चुअल फ्यूचर प्राइस है, और बताइए थियोरेटिकल निकालिए और ये बताइए कि ये अंडर प्राइस है कि ओवर प्राइस है। थियोरेटिकल हमें निकालना आता है, तो क्या कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग यूज करेंगे? कहीं भी नहीं लिखा, वैसे करना चाहिए था पर मेरे हिसाब से नहीं चलता आईसीएआई, तो सब नहीं किया, तो आगे से हमने एक रूल्स बना रखा, कॉन्सेप्ट देगा तो हम कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग यूज करेंगे, नहीं देगा तो नहीं करेंगे। तो F is equal to, sorry, F is equal to spot price कितना है जी सर? 1195, आर माइनस डी करेंगे और मंथ कितने हुए कि डेज में करना है कि मंथ में? अच्छा अगर बोलता मंथ में, याद है एक आध क्वेश्चन सर हमने किया था जिसमें बोला था कैलकुलेशन मंथ में करो, तो हमने मंथ में किया था। इसमें बोला कि 365 दिन ले लेना भाई एक साल में, मतलब डेज में कैलकुलेशन। जब भी ये शब्द लिखिए ना कि एक साल में 365 डेज लेना, तो आपको डेज में कैलकुलेट करना होगा। तो चलो गिनते हैं, दिन गिनना स्टार्ट करें। सर सितंबर को 15 को छोड़ना है कि 15 को स्किप छोड़ दीजिए, कोई भी एक डेट आपको छोड़ना पड़ेगा, या तो जिस दिन कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है वो डेट छोड़ दो, या फिर लास्ट में मैच्योरिटी डेट छोड़ दो। मैं जिस दिन कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है उस डेट को छोड़ रहा हूँ, मैं 16 से गिन रहा हूँ। तो सितंबर के 15 डेज हो गए, अक्टूबर के 31, नवंबर के 30 और दिसंबर वाला 15 वाला इंक्लूड कर रहा हूँ। तो टोटल मिलाकर 91 डेज है। तो 91 डेज का देख लेते हैं। Nine point five, sorry, nine point five minus three into ninety one divided by three sixty five divided by hundred plus one, तो ये आ गया one point zero one six two into one one nine five, तो ये आ गया 1214 अप्रॉक्स। इस तरह आंसर में कितना दिया वो भाई साहब, ये वाला है, इसको एक बार जोड़ लूँ क्या? One one nine five, one one nine five plus nineteen point three seven, one two one four point three seven, तो मैं भी वैसे ही लिख देता हूँ, one one nine five into one point zero one six two point three five है, थ्री सिक्स आ रहा मेरा, थ्री फाइव नाइन है, थ्री सिक्स थ्री सेवन चल जाएगा। सुनो, अब उन्होंने ना 100 से मल्टीप्लाई कर दिया, इसको 100 से मल्टीप्लाई हम भी कर देंगे, पर उसने ऐसा बोला कि नहीं अंडर प्राइस या ओवर प्राइस बता रहा। वैसे 100 से मल्टीप्लाई कर दो तो भी तो दिक्कत नहीं है, पर मैं सीधे सीधे एक फ्यूचर की बात कर रहा हूँ। बोलो अंडर प्राइस है कि ओवर प्राइस है? सर ये तो महँगा है, ज़्यादा प्राइस है, यस ओवर प्राइस दिख रहा ना यार। मेरे हिसाब से फ्यूचर की वैल्यू होना चाहिए 1214, और यहाँ कितना 1225, दिस इज ओवर प्राइस, बात ही खत्म हो गई। ठीक, तो पहले में तो कोई दिक्कत नहीं, अंडर प्राइस है कि ओवर प्राइस है। What arbitrage transaction is possible to gain out, gain out this mispricing? भाई क्या करोगे, क्या करेंगे, ये क्या ओवर प्राइस है? यस, जो महँगा है उसको बेचो, sell future and buy spot, बात खत्म। सेल फ्यूचर बाय स्पॉट, वही किया होगा उसने। Since the actual future price is overpriced, the cash and carry arbitrage is possible. Sell the future contract and borrow to buy the stock. ठीक है, यहाँ तक हो गया। कैलकुलेट, सेल का मतलब कौन सा पोजीशन सर? शॉर्ट पोजीशन ना sir, short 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 short. ठीक है, अब, अब ध्यान से समझना, आर्बिट्रेज आर्बिट्रेज दो तरीके होते हैं। अगर दो पॉसिबल प्राइस दिया हुआ है तो फिर तो आपको एक्चुअल में क्या हो रहा है ये करके दिखाना पड़ेगा। अगर नहीं दिया होता तो मैं कहानी के सही आपको पता है, मैं यहाँ बात कर रहा हूँ, सुनना ध्यान से। कैलकुलेट द गेन और लॉस, अगर इंडेक्स जो है उसका 1260 हो जाता है, 1175 हो जाता है। आप सुनना ध्यान से, मैं क्या करने वाला हूँ, मैं एक काम करता हूँ, हंड्रेड हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। आप सुनना ध्यान से, ये खरीद ले तो इसका मान लो ये शेयर है, इंडेक्स को भूल जाओ, मान लो ये शेयर है, मैंने शेयर खरीद लिया कितने का, आज 1195 का शेयर खरीद लिया, 1195 का आज शेयर खरीदा, जेब में रख लिया, हो गया शेयर। ये लो, ये मेरा शेयर है और मैंने अपने पास में रख लिया शेयर, ठीक है, ये शेयर हो गया सर आपके पास। चलो जी, ये शेयर मेरे पास हो गया। अब क्या करना है, ये शेयर के पैसे कहाँ से आए आपके ये बताओ। उधार लेंगे ना भाई, कितने परसेंट पे, साढ़े नौ परसेंट पे हम उधार ले लेंगे। उधार लिया, पैसा उधार लिया, कितने दिनों के लिए, 91 डेज के लिए, और उसका मैंने शेयर खरीद के अपने जेब में रख लिया। महँगा होगा तो बेच दूँगा मैं, सस्ता हुआ तो लॉस में बेचूँगा, यहाँ तक ठीक है। इस पे मुझे डिविडेंड भी मिलेगा, याद रखना डिविडेंड भी मिलेगा, यहाँ तक ठीक, ओके सर। इसके अलावा मैंने क्या किया, मैंने शॉर्ट पोजीशन ले रखा है, कितने पे, कि ग्यारह सौ पंचानवे से कम होगा तो फायदा। शॉर्ट पोजीशन लिया कितने में, ग्यारह सौ पंचानवे। सेल फ्यूचर का मतलब शॉर्ट पोजीशन। सारी ट्रांजैक्शन बता दूँ आज के दिन क्या किया, यस सर बताओ। आज के दिन मैंने पैसे उधार लिए, उसका मैंने शेयर खरीद लिया, 1195 का शेयर खरीद लिया, ठीक, अपने पैसों में नहीं, बैंक से उधार लिया, बैंक वाले को मैं चुकाऊँगा 91 डेज बाद, और इस शेयर पे मुझे डिविडेंड भी मिलेगा। साथ में मैंने शॉर्ट पोजीशन ले लिया, 1195 से नी, नीचे जाएगा, 1195 से नहीं यार गलत है, ये है शॉर्ट 1225, ये है 1225 से नीचे जाएगा तो मैं जीत जाऊँगा, ठीक है, ओके तैयार हूँ। अब मैच्योरिटी को कुछ भी हो सकता, अब सोचो क्या हो सकता है सर, अगर 1260 हो गया मैच्योरिटी को तो क्या करोगे, सुना आराम से। मेरे पास क्या शेयर है, यस, पहले मैं डिविडेंड ले लूँगा, जेब में डाल दूँगा, बहुत अच्छी बात है, और मेरे पास जो शेयर उसको मैं बेच दूँगा कितने में, 1260 का, ये भी पैसा आ गया, बहुत पैसा आ गया, डिविडेंड का भी पैसा आ गया और ये बारह सौ साठ रुपये भी आ गया, बहुत अच्छी बात है। उसके बाद क्या करोगे सर आप, उसके बाद भाई स्टॉक एक्सचेंज मुझे गोली मार देगा, कहेगा लाओ मेरा पैसा दो। मैंने कहा ठीक है, मेरा कौन सा पोजीशन था कि कम होगा और क्या ये बढ़ गया, यस, तो स्टॉक एक्सचेंज को उसी में से थोड़ा सा पैसा निकाल के दे दूँगा, जितना भी पैसा हार गया। फिर मेरे पास पैसा कुछ कुछ बचेगा कि नहीं बचेगा ये देखना पड़ेगा। तो सर वो पैसा आपका थोड़ी ना, आप उधारी भी तो चुकाओगे ना। हाँ तो मैं कब बोल रहा हूँ, स्टॉक एक्सचेंज को इसमें से लॉस दे दूंगा और इसमें से जिससे उधार लिया था उसको भी दे दूंगा बैंक को, और कुछ पैसा मेरे पास बच जाएगा। This is arbitrage. Sir दिमाग घूम गया, आप क्या क्या बोल रहे हो। अभी सुनो, अगर प्राइस सर ग्यारह सौ पचहत्तर होगा तो फिर क्या करोगे जरूर? शेयर के मेरे पास में है, यस, डिविडेंड भी ले लूँगा, डिविडेंड आ गया, ये शेयर बेच दिया कितने में, वन वन सेवन फाइव का, वो भी आ गया, थैंक गॉड अभी बहुत पैसा है। अब देखूंगा stock exchange, stock exchange wow price कम हो गया भाई, गुड, तो लाओ स्टॉक एक्सचेंज आप भी दे दो, उनसे भी ले लिया, तीन जगह से पैसे आ गए, कहाँ कहाँ से, डिविडेंड आ गया, डिविडेंड के अ-, अलावा शेयर बेचने से पैसा भी आ गया, इसके अलावा स्टॉक एक्सचेंज से भी आ गया, इसमें से जिससे मैंने उधार लिया था ना पैसे और शेयर खरीदा, उसको उधारी विद इंटरेस्ट पेमेंट कर दिया और मेरे पास पैसे बच जाएगा। दिस इज आर्बिट्रेज गेन। ठीक, समझाने की जरूरत पड़नी नहीं चाहिए क्योंकि हमने कॉन्सेप्ट से ऑलरेडी किया हुआ है। एक बार देख लें कि क्या करना और उसको हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। सिंपल सी बात है। आज क्या होगा, इन्होंने इस तरह से बताया, बोले फिफ्टीन सितंबर को होगा क्या, तो हमें शेयर खरीदना पड़ेगा, ग्यारह सौ पंचानवे का एक है तो उन्हें हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, कोई फ़र्क नहीं, ये पैसा जाएगा, पर कहाँ से जाएगा, कहाँ से, कहीं से आने तो दो, तो बोले हम उधार ले लेंगे ना यार साढ़े नौ परसेंट के साथ, ये पैसा आया। साथ में हमने क्या किया, शॉर्ट पोजीशन ले लिया, सर मार्जिन जमा करना पड़ेगा, इसमें ऐसी कोई बात लिखी नहीं है तो हम मार्जिन को इग्नोर करेंगे, ठीक है। बारह सौ पच्चीस पे हमने शॉर्ट पोजीशन लिया और बोले शॉर्ट पोजीशन के लिए कोई पैसा खर्च नहीं करने पड़ते, ठीक है। अब बोले पंद्रह दिसंबर को या तो प्राइस होगा वन टू सिक्स जीरो या तो प्राइस होगा वन वन सेवन फाइव। अगर वन टू सिक्स जीरो होगा तो क्या होगा, मैंने आपको पहले भी बताया था। सबसे पहले डिविडेंड आने दो, आने दो डिविडेंड, किधर गया डिविडेंड, ये डिविडेंड आने दो। डिविडेंड कैसे निकालोगे, तो डिविडेंड निकाल लीजिए, एक लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ जितने का शेयर है, ग्यारह सौ पंचानवे में होता तो मैं ऐसे निकालता यार, ग्यारह सौ पंचानवे का तीन परसेंट डिविडेंड यील्ड दिया है तो नाइन्टी वन डेज़ का, और इसको मल्टीप्लाई किससे कर देता, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देता, ठीक है, तो ये आ जाता, आ गया डिविडेंड। अब शेयर भी बेचो जो आपके पास है, ठीक है, उसको भी बेच देते हैं। शेयर बेच दिया हमने, कितने में बेच दिया, बारह सौ साठ, तो बारह सौ साठ का शेयर बेच दिया, वन लाख, ये भी पैसा आ गया, डिविडेंड आ गया, शेयर बेचने से आ गया। अब स्टॉक एक्सचेंज पे आपको लॉस हो गया, और कितने का लॉस, बारह सौ साठ हो गया, और आपने बात किया था बारह सौ पच्चीस से कम होगा, आपने ये कहा था वन टू टू फाइव से कम होगा, हो गया बारह सौ साठ लॉस, वो पैसा चला गया, गया। अब इसके अलावा बैंक वाले को भी तो देना पड़ेगा, तो बैंक वाले से उधार कितना लिया था, इतना उधार लिया था साढ़े नौ परसेंट नाइन्टी, ये बैंक वाले को दे दिया। तो साहब ये आया, ये आया, ये गया और ये भी गया, और नेट हमारे पास तो भी बच गया one zero six three point four four.
अगर प्राइस हो जाता वन वन सेवन फाइव, सोचते हैं डिविडेंड आने दीजिए, डिविडेंड, ओहो डिविडेंड किधर है, अगले पेज में है क्या, डिविडेंड आने दिया, ठीक है। शेयर बेच दीजिए, शेयर भी बेच दिया, ये भी ठीक है। इसके अलावा, इसके अलावा अब की बार मुझे स्टॉक एक्सचेंज से मिलेगा, क्योंकि 1225 पे बैटिंग कर रहा था कि कम हो जाएगा और वाकई 1175 हो गया, तो मिल गया 5000 और उधारी वाले को चुका दिया। उसके बाद भी हमारे पास इतना गेन होगा ही होगा, चाहे प्राइस कम हो जाए चाहे प्राइस ज़्यादा हो जाए। अच्छा क्वेश्चन है, प्लीज़ मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा हाथ जोड़ के कि आ, ये जो चल रहा है ना अभी मैं जो भी करवाने वाला हूँ इस मंथ में, सब क्वेश्चन देख कर चले जाना प्लीज़, क्योंकि हर क्वेश्चन यूनिक है, सोच समझ के करवा रहा हूँ जो भी करवा रहा हूँ। चले जी आगे। यस, आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन। अगला चैप्टर जो होगा ना वो होगा इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट। उसमें तीन ही क्वेश्चन हैं जो नए हैं, तो आ, हो सकता है डेरिवेटिव में आठ क्वेश्चन मैंने डाल रखा है, पर इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट में ज़्यादा है नहीं है, चिंता ना करें, आराम से हो जाए। चलो जी लास्ट क्वेश्चन कब आया था सर? ये क्वेश्चन तो साहब करके जाना, ये तो बिल्कुल ही नया क्वेश्चन है। एग्जाम का क्वेश्चन है, जनवरी 2021 ओल्ड सिलेबस में आया है, आठ नंबर का ओल्ड सिलेबस में आया है, तो मुझे ऐसा लगता है कि न्यू सिलेबस में भी आ सकता है, तो भाई प्लीज़, और ओल्ड सिलेबस में वापस भी आ सकता है। अच्छा क्वेश्चन, ऐसा क्वेश्चन आपको आपके practice manual, study material, RTP, MTP में मिलेगा ही नहीं, क्योंकि कुछ अच्छा, लेकिन कॉन्सेप्ट अगर किया है तो हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन बनना ही बनना था आपसे। मैं फिर से बोल रहा हूँ, क्वेश्चन नया है, पर अगर कॉन्सेप्ट अच्छे तो क्वेश्चन बनना ही बनना है। देखते क्या लिखा, लिखा mister A is holding thousand shares of face value कितना, हंड्रेड। ठीक है भाई, मिस्टर ए कितना शेयर होल्ड करके रखा है, एक हज़ार शेयर होल्ड करके रखा। कौन सी कंपनी की, एबीसी। फेस वैल्यू दिया भैया, फेस वैल्यू किस काम आता है जनरली, डिविडेंड वगैरह के काम आता है। He wants to hold this share for long term and have no intention to sell. कौन है जी? मिस्टर ए। मिस्टर ए बोलता है यार मेरे पास शेयर है, कौन सी कंपनी के है, एबीसी लिमिटेड के शेयर है, और आगे मैं इसको बेचने के फिराक में नहीं हूं, मैं इसे होल्ड करके रखूंगा चाहे शेयर का प्राइस कुछ भी हो जाए। ठीक है। He wants to hold this share for long term and no intention to sell. On 1st January 2012, Messrs XYZ has made short sales of Messrs ABC Limited share and approached Mr. A to lend his share under stock lending scheme with the following terms. अच्छा क्वेश्चन है, काम करना पड़ेगा यहाँ तो, ऐसे नहीं है कि हवा में समझा। सर ये कौन है सर?
सर ये है मिस्टर ए, गुड, इनके पास तो शेयर्स है एक्चुअल में, और कौन सी कंपनी के होगी, कोई भी कंपनी एबीसी लिमिटेड के। पिक्चर में आया मैसर्स एक्स वाई जेड और ये है मिस्टर ए, और एक्स वाई जेड इनके पास कितने शेयर्स हैं? इनके पास है थाउजेंड शेयर्स और ये होल्ड करना चाहते हैं। तो एक्स वाई जेड कह रहा है कि प्लीज़ मिस्टर ए सुनो ना, एक काम कर सकते हो क्या? तो मिस्टर ए कहते हैं अच्छा क्या काम करना है? बोले आप होल्ड ही तो कर रहे हो, आप आप कर क्या रहे हो, बेचने वाले हो क्या? मिस्टर ए बोलता मुझको नहीं बेचना है भाई। तो बोले सुनो प्लीज़ ये शेयर मुझे उधार दे सकते हो? एक सेकेंड, उधार दे सकते हो मतलब? Mister A X Y Z समझा, मिस्टर ए सुनो सुनो, ये शेयर आप हमें उधार दीजिए और हम तीन महीने बाद, तीन महीने, तीन महीने बाद ये शेयर आपको वापस कर देंगे। दिक्कत क्या है? आप तो वैसे भी अपनी तिजोरी में डाल के रखे हो ना, क्या करोगे, कुछ कमा लो उससे, इसके बदले में हमको इसको लैंडिंग चार्ज भी आपको दे देंगे। मिस्टर ए बोलता वाओ, बोले मतलब, मतलब बोले आप हमें दे दीजिए उधार और तीन महीने बाद हम आपको शेयर, हम आ, पैसे उधार मत दो, शेयर उधार दे दीजिए और तीन महीने बाद हम आपको शेयर का शेयर ही वापस कर देंगे, जो था वो रहेगा आपके पास, और बदले में कुछ पैसे भी ले लेना, जिसको लैंडिंग चार्ज बोलते हैं। अच्छा मिस्टर बोलते भैया ऐसा है बीच में डिविडेंड मिला तो वो तो मेरे नाम से, बोले नहीं। और अच्छा एक बात बताऊं, मिस्टर ए पूछ रहा है एक्स वाई, आप इन शेयर को करोगे क्या? बोले हम बेच देंगे मार्केट में। बोले पागल हो, मेरे शेयर कैसे बेच दोगे? बोले भाई ऐसा है कि हम आपको हम कहीं से भी खरीद के वापस कर देंगे ना, हम कब मना कर रहे हैं, हम वापस कर देंगे। ठीक है, स्टॉक, सॉरी यार ये आपका पढ़ा होगा ये भी, तो मुझे इतना डिस्कशन नहीं करना चाहिए, पर पता नहीं मैं भूल जाता हूँ या फिर मुझे ऐसा लगता है आपको नहीं आता। यहाँ तक बात समझ में आ गई क्या? ठीक है। मिस्टर ए को क्या फ़ायदा होने वाला है? उसके शेयर के शेयर मिल जाएगी वापस, और साथ में, साथ में, साथ में उसको लैंडिंग चार्जेस भी अलग से मिल जाएगा। एक्स वाई जेड को क्या फ़ायदा हुआ, ऐसा क्यों कर रहा है? एक्स वाई जेड को ये लग रहा होगा कि तीन महीने बाद ये जो शेयर है ना, इसकी कीमत बहुत कम हो जाएगी, बहुत कम। तो ये सोच रहा है कि अभी बेच दूंगा ज़्यादा में, तीन महीने बाद सस्ते में खरीद के उनको वापस कर दूंगा। ये किसका सोचना है? एक्स वाई जेड का। यहाँ तक क्लियर है? Yes. Stock lending and borrowing scheme आपको आता है ना। आगे चले। अब ये दोनों बातें मैं आपके साथ डिस्कस कर, कर चुका हूँ मिस्टर ए के विषय में, एक्स वाई जेड के विषय में। मिस्टर ए के साथ और एक समस्या आएगी। मिस्टर ए बोल रहा भैया ऐसा है कि डिविडेंड का क्या होगा? डिविडेंड मेरा डिविडेंड का तो नुकसान हो गया, आप मुझसे लेके बेच दोगे बाहर, मेरे डिविडेंड कौन देगा? बोले जितना भी डिविडेंड का अमाउंट है, अगर कंपनी देती है डिविडेंड बीच में अनाउंसमेंट करती है, चिंता मत करो मैं अपनी जेब से दूँगा, एक्स वाई जेड अपनी जेब से देगा डिविडेंड। यही होता था कॉन्सेप्ट्स। ठीक है सर, पढ़े एक बार। यस, शेयर्स जो बोरो किया जाएगा वो तीन महीने के लिए, एक एक दो हज़ार से इकतीस, ठीक है। Lending charges one percent to be paid every month on the closing price of stock. Lending charges कौन किसको देगा? ये देगा कितना परसेंट? एक परसेंट। और ऐसा नहीं है कि यहाँ जो आज का प्राइस है उस पर नहीं, उस दिन का जो क्लोजिंग प्राइस है उस पर, वैसे होना भी वही चाहिए था। Bank guarantee will be provided as collateral for the value as on एक एक दो हज़ार बीस। मतलब क्या सर? मतलब सीधी बैंक गारंटी समझ रहे हो ना, किस पे कौन है जो धोखा कर सकता है? मिस्टर ए वो क्यों करेगा? एक्स वाई जेड। तो भैया मिस्टर ए कहेगा गारंटी चाहिए, पता लगा तीन महीने बाद आप आए नहीं तो गारंटी, गारंटी के बिना कोई नहीं। आप बैंक से बुलवा दो, बैंक कहेगी ठीक है हम देख लेंगे, अगर मिस्टर ए नहीं देगा ना तो हम देंगे यार, जो भी लग रहा तो फिर ठीक है, हमें गारंटी चाहिए। मिस्टर ए बोला हमें गारंटी चाहिए बैंक से, तो ठीक है बैंक, तो भाई ये गारंटी भी इसको बियर करना पड़ेगा। बैंक के जो गारंटी फीस है वो गारंटी फीस कितना बोल रहा है, ऐसा कुछ बोला नहीं, will be provided as collateral for the value, ठीक है, कहीं लिखा नहीं है यार गारंटी का। अच्छा ये दिया आठ परसेंट पर एनम लगेगा भाई साहब, इसको ये भी खर्चा आएगा आठ परसेंट पर एनम बैंक गारंटी का। आगे है ऑन उनतीस नौ, ऑन उनतीस Feb two thousand twenty Messrs ABC Limited share quoted in the stock on various date are as follows. यहाँ मिसप्रिंट हुआ है तो प्लीज़ आप थोड़ा सा इसको ना आप अपनी आरटीपी में चेक करोगे, आरटीपी सॉरी ये जो है आप डिस्क्रिप्शन में जाके पीडीएफ डाउनलोड किया है ना आपने, वहाँ चेक करो, उसमें ये लिखा है on twenty nine Feb two thousand twenty Messrs ABC Limited declare dividend और ये लिखा है ट्वेंटी फाइव परसेंट, ऐसा लिखा हुआ है। और ये जो है ये क्लोजिंग प्राइस दिया है थर्टी फर्स्ट मार्च को क्लोजिंग प्राइस। यहाँ एबीसी तीसरा पॉइंट है, प्लीज़ इसको करेक्ट कर लीजिएगा प्लीज़। फर्स्ट पॉइंट में बैंक गारंटी लिखा है, सेकंड पॉइंट में ट्वेंटी फाइव परसेंट डिविडेंड की बात लिखा है और थर्ड पॉइंट में क्लोजिंग प्राइस दे रखा है। ठीक है जी, ठीक।
अब वो क्या बता रहा, आपको डेट दिया है, शेयर प्राइस बुलिश दे रखा है, और ये बोले शेयर का प्राइस एक एक को तो इतना था एक हज़ार, एक हज़ार, बोले यहाँ एक हज़ार बीस भी हो सकता है, एक हज़ार चालीस भी हो सकता है, एक हज़ार पचास भी हो सकता है, या फिर बियरिश की बात कर रखा है नौ सौ अस्सी हो सकता है, नौ सौ साठ हो सकता है, नौ सौ चालीस हो सकता है। दो सिनारियो हैं, या तो प्राइस ये हो सकता है या तो ये हो सकता है, ठीक है। अब भाई एक बात है, सिंपल सी बात है, एक्स वाई जेड को कब फायदा हो सकता है वो देखो कितने खर्चे हैं। एक तो एक परसेंट लैंडिंग चार्ज देना है, आठ परसेंट पर एनम के हिसाब से बैंक वाले को देना है, साथ में बीच में डिविडेंड अगर अनाउंसमेंट होता तो इसको अपनी जेब से मिस्टर ए को डिविडेंड भी देना है, ठीक। इतने सारे खर्चे, फायदा बस एक ही होगा, अगर रेट कम हो गया तो सस्ते में खरीद के दे देंगे, और अगर रेट बढ़ गया तो और एक लॉस, इसको वो वाला भी लॉस होगा। तो चार टाइप के लॉस हो सकते हैं इसको। सबसे पहले मिस्टर ए की अर्निंग निकालिए, stock lending scheme in both scenario. Mister A की अर्निंग इस सिनारियो से, इस सिनारियो से, मिस्टर ए को क्या फायदा होगा, लैंडिंग चार्ज मिलेगा और बोलो डिविडेंड भी मिलेगा, लेकिन उसने स्टॉक लैंडिंग स्कीम से बोला, स्टॉक लैंडिंग स्कीम, तो बस मेरे ख्याल से तो आपको वो भर मिलेगा क्या, lending charge. Stock lending scheme की बात करो तो लैंडिंग चार्जेस होना चाहिए था, हर क्लोजिंग प्राइस पे निकालना, और कितने शेयर है, थाउजेंड, थाउजेंड इंटू ऐसा कर लिया करेंगे। मिस्टर ए की इनकम थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार बीस की, तो प्राइस क्या हो सकता है, एक हज़ार बीस हो सकता है, हाँ ये वाला यहाँ तो नहीं जाएगा ना, लैंडिंग चार्ज तो लास्ट में देना है ना आपको, end of every month on the closing price बोला है, ठीक। तो एक हज़ार बीस इंटू वन परसेंट और नौ सौ अस्सी इंटू वन परसेंट, इस तरह से दस रुपये बीस पैसे, नौ रुपये अस्सी पैसे फर्स्ट मंथ का, सेकंड का क्लोजिंग प्राइस पे फिर निकाला और थर्ड क्लोजिंग प्राइस पे फिर निकाला, तो टोटल मिलाकर लैंडिंग चार्ज कितना हो रहा है, thirty one point one and twenty eight point one, number of shares है, तो ये आ गया लैंडिंग चार्जेस। इट मीन्स अगर प्राइस बुलिश मार्केट है, सिनारियो वन है, तो इसको लैंडिंग चार्जेस मिलेगा मिस्टर ए को इकतीस हज़ार एक सौ रुपये, अगर ये है तो इसको मिलेगा twenty eight thousand eight hundred. Stock lending है, हालांकि इसको डिविडेंड भी मिलेगा, पर वो स्टॉक लैंडिंग की वजह से डिविडेंड नहीं, डिविडेंड तो ऐसे भी मिलना था। आगे क्या लिखा, total earning of mister A during एक एक दो हजार बीस, टोटल अर्निंग बोला है। अब टोटल अर्निंग में क्या आएगा, अब टोटल अर्निंग में आएगा एक तो ये आएगा ही आएगा लैंडिंग चार्जेस, साथ में डिविडेंड भी आएगा, और डिविडेंड कितना है, ट्वेंटी फाइव परसेंट है, तो बस काम कर लेते हैं। एक हज़ार का twenty five percent, twenty five, twenty five ये डिविडेंड मिलेगा, और लैंडिंग चार्जेस ऑलरेडी आप निकाल चुके हैं थर्टी वन और ये, तो इसको इसमें जोड़ दीजिए ट्वेंटी फाइव, इसमें भी जोड़ दीजिए ट्वेंटी फाइव, तो एक एक शेयर पर Fifty six, fifty three into thousand किया तो ये आ गया। This is total earning. पहले मैं लैंडिंग चार्जेस बोला था, स्टॉक लैंडिंग स्कीम से इनकम वो बता दिया, अब टोटल इनकम बोला तो वो बता दिया। ठीक है जी। तीसरा क्या बोल रहा है, एक्स वाई जेड को प्रॉफिट लॉस, ये इंपॉर्टेंट है। एक्स वाई जेड शेयर का प्राइस कितना हो गया, एक हज़ार पचास। यहाँ शेयर का प्राइस कितना हो गया, नौ सौ चालीस। यहाँ तो भाई महंगे में लेके आपको सस्ते में देना पड़ेगा, तो एक हज़ार पचास महंगे में लेकर सस्ते में देना पड़ेगा, तो यहाँ पचास रुपये का लो, यहाँ सस्ते में लेकर एक हज़ार में दे देंगे तो यहाँ प्रॉफिट, प्राइस कम होगा तो प्रॉफिट होना, तो भाई यहाँ लॉस हो जाएगा एक शेयर पे, यहाँ प्रॉफिट हो जाएगा। साथ में लैंडिंग फीस तो पेड करना ही पड़ेगा, साथ में बैंक गारंटी भी पे करना पड़ेगा, आठ परसेंट निकाल लीजिए। वैसे डिविडेंड भी होना चाहिए, क्योंकि डिविडेंड तो जिसको बेचा उसको मिलेगा ना डिविडेंड, यार डिविडेंड की इनकम कौन कंपनसेट करेगा, एक्स वाई जेड उसको। पर यहाँ डिविडेंड क्यों ऐड नहीं किया ये मेरी समझ में नहीं आया, पर एग्जाम का क्वेश्चन सजेस्टेड आंसर है, इसको मैं कुछ चैलेंज नहीं कर सकता। किसी को ऐसा तो नहीं लग रहा कि डिविडेंड जो है वो एक्स वाई जेड को मिलेगा और वो वही तो चीज़ ट्रांसफ़र करेगा, ऐसा नहीं है। आप पढ़ लेना S L B C. Gain per share आ गया, यहाँ लॉस पर शेयर थाउजेंड से मल्टीप्लाई किया तो ये गेन और ये लॉस। इस क्वेश्चन को प्लीज़ देखकर जाओ कि ये क्वेश्चन बिल्कुल नया क्वेश्चन है। बाकी हर क्वेश्चन का, हालांकि इसका कॉन्सेप्ट थ्योरेटिकल तो आ, मैंने समझाया है, पर सीरियसली बताऊँ मैंने प्रैक्टिकल क्वेश्चन करवाया नहीं था, पर ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन है इसमें। ठीक है जी। डिविडेंड और आना चाहिए था मेरी ओपिनियन से, पर मेरी ओपिनियन नहीं चलेगी, आईसीएआई के हिसाब से करोगे क्वेश्चन। ठीक है जी, थैंक यू सो मच. अगली क्लास होगी इंटरेस्ट रेट, और अब जल्दी जल्दी होगी, ऐसा नहीं कि अभी आज वीडियो डाला तो अब डेली डेली बेसिस पे डलेगा। अगली class interest rate risk management में तीन ही क्वेश्चन है, ज़्यादा क्वेश्चन है नहीं है, आ, तो वो भी काम कर लेंगे। तो अभी आज का काम क्या रहा, डिस्क्रिप्शन से आप पक्का पक्का पीडीएफ डाउनलोड करोगे, आठ क्वेश्चन विथ सॉल्यूशन। ठीक है जी, कल मिलते हैं, मुझे बताइएगा कि इससे आपको, चलो ठीक है छोड़ो, कल मिलते हैं, कल पक्का मिल रहा है, और इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट के नए क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। Thank you so much, bye bye.